हेलो बच्चों, Gurukul में आपका स्वागत है। आज हम लोग Class 10th के chapter 5 का मैथ में Exercise 5.2 पढ़ने वाले हैं। यह Exercise 5.2 में एक नया बात है, उस नया बात को भी जानेंगे और वह फार्मूला किस तरह से आया है उस फार्मूला को भी हम लोग जानेंगे। उसके बाद हम लोग इस एक्सरसाइज को बनाएंगे, क्योंकि बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना ज़रूरी है। केवल सवाल solve करने से कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है, तो आइए हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट सीखते हैं। पहले थोड़ा सा क्वेश्चन पढ़ लेते हैं कि क्या-क्या इसमें बात आएगा। तो कहता है निम्नलिखित सारणी में रिक्त स्थानों को भरिए। इसमें फिल इन ब्लैंक भरना है। जहां एपी का प्रथम पद ए है, इसमें एक पद है ए है, सार्वंतर डी है, कॉमन डिफरेंस डी है, एनवा पद जो पद है वह दिया हुआ है, और ए एन मतलब लास्ट टर्म भी दिया हुआ है। ए एन मीन्स अंतिम पद, लास्ट टर्म। ठीक है, तो यह आपको जहाँ जहाँ फिल इन ब्लैंक है उसको भरना है। ठीक है, तो चलिए इसको भी हम लोग भर लेंगे। लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर को शुरू करने से पहले, बनाने से पहले हम लोग solve भी कर लेंगे। इंग्लिश में भी उसी तरह से क्वेश्चन दिया हुआ है, fill in the blanks in the following table given that A is the first term, D is the common difference and A N the nth term of A P. तो चलिए पहले इसका बेसिक कॉन्सेप्ट कि ए एन होता क्या है और ए एन का फार्मूला जो है वह आया कैसे है, इसके बारे में पहले हम लोग समझ लेंगे, चर्चा कर लेंगे। तो चलिए पहले हम लोग चर्चा करते हैं, आइए। तो Exercise 5.2 का पढ़ने से पहले आपको देखे होंगे कि एक 5.1 में देखे होंगे एक बात लिखा हुआ था रीना के बारे में। ठीक है, ठीक है, एक्सरसाइज जो है 5.1 में शुरू करने से पहले रीना के बारे में दिया हुआ था कि रीना है, है ना, जिसका रीना है ने एक पद के लिए आवेदन दिया था और वह चुन ली गई थी। उसे यह पद 8000 रुपये के मासिक वेतन और 500 वार्षिक की वेतन वृद्धि के साथ दिया गया था। मतलब क्या कर रहा है कि उसे पाँच एट थाउजेंड रुपया उसको पर मंथ मिलेगा और हर साल उसके वेतन में 500 का वृद्धि होते जाएगा। ठीक है, माने हर साल उसका 500 वेतन बढ़ते जाएगा और बढ़ते बढ़ते इस तरह से आगे जाएगा। ठीक है, तो पाँचवें साल में उसका वेतन कितना हो जाएगा, तो इसको निकालने के लिए एक शॉर्ट इसमें उपाय बताया गया है। ठीक है, तो यदि 5 साल के बाद क्या वेतन होगा, 15 साल के बाद पूछेगा तो आप तुरंत कैसे बताइएगा, तो उसको बताने के लिए इसमें एक विधि आया है। ठीक है, एक फार्मूला आया है, उस फार्मूला को हम यहाँ पर जानने का प्रयास करेंगे।
ठीक है, यदि कहेगा कि इसका आठ आठ हज़ार रुपया के साथ वेतन से यह काम कर रही है तो बीसवां साल इसका वेतन कितना होगा, तो इसको बताने के लिए कि पद है यहाँ एपी का एनवा पद। तो ये एपी का एनवा पद क्या होता है, इसी का फार्मूला हम आपको ड्राइव करके प्रूफ करके दिखा रहे हैं। तो चलिए हम लोग समझते हैं। चलिए तो देखिए अभी क्वेश्चन हम लोग रीना के बारे में पढ़ें। किसके बारे में पढ़ें? रीना के बारे में पढ़ें। रीना का है नौकरी लग चुका है, उसको एट थाउजेंड रुपया से नौकरी कर रही है और उसका हर साल वेतन वृद्धि कितना हो रहा है, वेतन में वृद्धि, तो वह वेतन में वृद्धि जो है क्वेश्चन में ही लिखा हुआ था, उसमें लिखा हुआ था कि फाइव हंड्रेड उसका बढ़ रहा। बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं, ठीक है, फार्मूला कैसे आया है यह आपको क्लियर कर रहे हैं, ठीक है। और जब यह क्लियर हो जाएगा तो फिर एक्सरसाइज हम लोग बनाने लगेंगे। तो मान लीजिए कि ऐसे क्वेश्चन का और उसका वेतन बीस साल के बाद क्या होगा यह पता करना होगा, तो उसको इसी फार्मूला के द्वारा पता करेंगे। तो मान लीजिए कि उसका पहला साल का वेतन आठ हज़ार रुपया है, ये पहला वर्ष का है, प्रथम वर्ष का ये वेतन है। तो दूसरा साल का वेतन क्या होगा आप सोचिए, दूसरा साल या दूसरा वर्ष का वेतन का वेतन क्या होगा सोचिए आप। तो आठ हज़ार रुपया तो उसका मिलता ही है हर साल, लेकिन एक साल बीत गया तो पाँच सौ रुपया और अब उसका वेतन में वृद्धि हो जाएगा। तो इस तरह से उसका वेतन जो है आठ हज़ार पाँच सौ रुपया आ गया, आठ हज़ार पाँच सौ रुपया आ गया, ठीक है। अब यदि उसी तरह से तीसरा साल का वेतन निकालना होगा, तीसरे वर्ष का वेतन, तो तीसरे वर्ष का वेतन कितना होगा आप सोचिए। तो इसमें फिर आठ हज़ार में पाँच सौ रुपया जोड़ देना होगा कि दूसरा साल में तो उसको आठ हज़ार पाँच सौ रुपया मिल रहा था और पाँच सौ रुपया और उसको मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि आठ हज़ार रुपया उसका शुरू का वेतन था और इसमें पाँच सौ रुपया और जुटा हुआ था दूसरा साल के वेतन में। तो आठ हज़ार पाँच सौ को हम लिख सकते हैं कि आठ हज़ार और प्लस पाँच सौ और इधर पाँच सौ रुपया ये तीसरा साल के और जुट गया, ठीक है। तो अब इसको क्या कह सकते हैं कि आठ हज़ार रुपया तो हो ही गया और पाँच सौ पाँच सौ कितना बार है, दो बार है, इसलिए टू इंटू फाइव हंड्रेड कर देंगे, टू इंटू फाइव हंड्रेड कर देंगे। टू इंटू फाइव हंड्रेड का मतलब क्या हुआ कि एट थाउजेंड तो उसका है ये है, और ये देखिए हम तीसरा साल के बात कर रहे हैं, किस साल के बात कर रहे हैं, तीसरा साल का। तो यदि थ्री में से वन लेस कर देंगे तो टू बच जाएगा, हम टू को हम लिख सकते हैं थ्री माइनस वन। तो यहाँ क्या कर रहे हैं कि तीसरा साल है तो थ्री में से वन घट कर दीजिए तो यह नंबर आपको मिल जाएगा और इंटू का हो जाएगा फाइव हंड्रेड होगा। तो यह तीसरा साल का हम लोग बात किए और इस तरह से देखा जाए तो कितना हो जाएगा आठ हज़ार और पाँच इधर पाँच सौ और का दो बार गुना कर देंगे तो एक हज़ार, तो आठ हज़ार और एक हज़ार मिलकर के उसका पूरा पैसा जो होगा नौ हज़ार रुपया हो जाएगा। लेकिन नौ हज़ार रुपया को हम डायरेक्ट न लिख करके इस तरह से टर्म में हम कन्वर्ट किए, ठीक है। तो यह आपका हुआ रुपया। और भी देखिए यदि चौथा वर्ष के निकालना होगा, चौथे वर्ष, चौथे वर्ष का वेतन, तो हम लोग तो सीधा जान रहे हैं कि नाइन थाउजेंड है उसका वेतन दो तीसरा साल में, और पाँच सौ रुपया और जोड़ देंगे तो उसका अगला साल का वेतन हो जाएगा, चौथा साल का वेतन होगा नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। लेकिन अब इसको हम लोग तोड़ दे रहे हैं। नाइन थाउजेंड क्या था कि नाइन थाउजेंड मतलब eight thousand plus five hundred plus five hundred यही था। तो eight thousand plus five hundred plus five hundred और फिर ये प्लस फाइव हंड्रेड इधर वाला ये रह गया। तो ये नाइन थाउजेंड की जगह पर eight thousand plus five hundred plus five hundred कर दिया और प्लस फिर इन्हें फाइव हंड्रेड ही वाला आ गया आपका। तो अब इसको हम क्या कह सकते हैं कि eight thousand plus five hundred five hundred five hundred कितना टाइम है, तीन बार आया है, इसलिए थ्री इंटू फाइव हंड्रेड कर देंगे। आप ये भी कह सकते हैं कि एट थाउजेंड प्लस, देखिए चौथा वर्ष है, फोर्थ ईयर का है, तो चौथा ईयर्स के लिए, फोर ईयर के लिए क्या है कि क्या होगा कि फोर में से वन लेस कर देंगे तो ये आपका चौथा वर्ष का हो जाएगा, फोर में से वन लेस करेंगे तो थ्री ही बचेगा और इंटू फाइव हंड्रेड हो गया। तो यहाँ पर भी आपका एक फार्मूला आया और इस सबको जोड़ देंगे तो nine thousand plus five hundred, nine thousand five hundred इधर हो गया। तो यहाँ इस चीज़ को एक टर्म के रूप में ही यहाँ बताया जा रहा है कि जो साल है उस साल में से एक कम कर देने से यहाँ उतना टाइम आ जाता है। फोर में से वन कर दिए थ्री आ जाएगा। तो आपको एक तरह से देखते हैं कि तो यह जो साल है इसी को हम लोग संख्या कर रहे हैं, साल की संख्या। फोर क्या है, साल की संख्या, ये थ्री क्या है, साल की संख्या है, ठीक है। ईयर का टाइम है, ईयर का नंबर है, थ्री साल, थ्री ईयर के लिए है, तीसरा साल के लिए, फोर है तो चौथा साल के लिए, फोर ईयर के लिए। तो इसी तरह से यदि करिएगा तो यदि एनवा साल, एनवा साल का मतलब है कोई साल, दस साल, पंद्रह साल, बारह साल, अठारह साल, एनवा वर्ष का वेतन क्या होगा, तो इसके अनुसार यदि हम करते हैं कि नाइन थाउजेंड है ना, नाइन थाउजेंड या कहिए तो एनवा वर्ष का क्या होगा कि आपका जो यह एट शुरू का जो उसका वेतन है eight thousand to eight thousand में से एनवा वर्ष का मतलब क्या हुआ कि एन में से वन घटा दीजिए तो उस साल का वेतन हो जाएगा। क्योंकि यहाँ देखिए चौथा वर्ष था, था क्या है फोर माइनस वन किए थे, तीसरा साल का वेतन था क्या था तो थ्री माइनस वन किए थे। तो उसी तरह से यदि एनवा साल का वेतन हो तो एन माइनस वन करेंगे और इंटू फाइव हंड्रेड हो जाएगा। तो यह एट जो हंड्रेड है, एट थाउजेंड जो है, सॉरी एट थाउजेंड जो है, यह क्या है पहला साल का इसका वेतन है। एट थाउजेंड क्या है इसका पहला साल के रीना का वेतन था। तो पहला साल को हम लोग यहाँ पर ए कहना है, इसको क्या कहेंगे प्रथम पद या पहला साल का वेतन, प्रथम वर्ष का वेतन। ठीक है, इसको क्या कह सकते हैं प्रथम वर्ष का ये कहिए, या भी अभी करना है तो ऐसे लिख लीजिए प्रथम वर्ष का वेतन प्लस एन माइनस वन, और ये फाइव हंड्रेड क्या है वेतन वृद्धि है। ये क्या है वेतन वृद्धि है, हर साल जो बढ़ने वाला वेतन है। तो इस तरह से आपको देखते हैं कि यहाँ यह जो है फार्मूला जो यहाँ निकल रहा है वह फार्मूला प्रथम वर्ष को हम लोग ए मानेंगे, यही है आपका प्रथम वर्ष या प्रथम पद कहिए, प्लस एन माइनस वन आपका हो गया। अब वृद्धि मतलब हर साल बढ़ने वाला को वृद्धि कहा जाता है, जिसको हम लोग डी कहेंगे, कॉमन डिफरेंस कहेंगे। तो इस तरह से हम लोग क्या समझ गए कि एनवा वर्ष का जो होगा, एनवा वर्ष का जो वैल्यू होगा वह A plus N minus one D के बराबर होगा। तो यह ही है आपका एनवा वर्ष का पद या एनवा वर्ष का वेतन। किसी साल का पंद्रह साल हो, दस साल हो, बारह साल हो, बीस साल हो, पच्चीस साल हो, किसी का भी वेतन निकालना हो तो इस फार्मूला के थ्रू आप निकाल सकते हैं। तो यही इस चैप्टर में इसी फार्मूला पर क्वेश्चन सॉल्व करना है। क्वेश्चन का समझ में आएगा कि फार्मूला कैसे आया है, एनवा वर्ष मतलब एन माइनस वन, ठीक है। तो इसी फार्मूला पर अभी इस चैप्टर का स्टार्ट होने जा रहा है। और इस चैप्टर का जो एक मेन बात है, तो इस तरह से आप चाहिएगा तो इस फार्मूला के माध्यम से आप निकाल सकते हैं। यदि इस फार्मूला का यूज करिएगा तो इस फार्मूला का यूज करते हुए यदि पहला वर्ष का निकालिएगा तो ए प्लस, ठीक है, पहला वर्ष के लिए तो ए रह जाएगा क्योंकि पहला वर्ष में कोई वृद्धि नहीं होना है। दूसरा वर्ष में क्या हो जाएगा, तो दूसरा वर्ष में देख लीजिए ए प्लस ये दूसरा है टू माइनस वन, एन के जगह पर क्या लिख दिए, टू लिख दिए और माइनस वन लिख दिए, और हर साल बढ़ने वाला वृद्धि डी है, तो ए प्लस टू में से वन करेंगे वन, टू में से वन लेस करेंगे वन, और वन को डी से करेंगे तो डी, तो दूसरा साल के जो पद होगा वह ए प्लस डी होगा। यदि तीसरा साल का पद कहना चाहते हैं तो ए प्लस एन के जगह पर अब दो के जगह पर क्या बचेगा, थ्री माइनस वन डी होगा। तो इस तरह से ए प्लस टू में से वन कम कर देंगे, थ्री में से वन कम कर देंगे तो टू, और टू को डी से करेंगे तो टू डी होगा, तो तीसरा साल का होगा। तो इस तरह से आपका जो है पहला साल के लिए, दूसरा साल के लिए ए प्लस डी, तीसरा साल के लिए ए प्लस टू डी, मतलब थ्री रहेगा तो यहाँ एक कम रहेगा, थ्री है तो टू डी। तो इसी तरह से शॉर्ट में यदि लिखना चाहे फोर के लिए क्या होगा, तो ए प्लस ये फोर है तो फोर के जगह पर क्या लिखना चाहिए, अब टू डी नहीं हो, फोर है तो एक फोर में कम कर दीजिए तो थ्री डी हो जाएगा। पाँचवा साल के लिए निकालना चाहते हैं, पाँचवा का निकालते ए फाइव, पाँचवा पद निकालना चाहते हैं या पाँचवा साल जो भी कहिए, तो क्या होगा, ए प्लस फाइव है तो फोर डी हो जाएगा, एक कम करके लिखाता है। यदि ए सिक्स निकालना चाहते हैं तो क्या होगा, ए प्लस सिक्स है तो क्या लिखना चाहिए, फाइव डी। तो इस तरह से पदों की संख्या बढ़ता है, ठीक है। तो आइए हम लोग अब क्लियर हो चुके हैं कि पद की संख्या कैसे लिखा जाता है और फार्मूला क्या है एनवा पद के लिए, यह क्लियर हो गया, ठीक है। तो आइए अब हम लोग एक्सरसाइज की शुरुआत करते हैं और एक्सरसाइज में क्या कहता है अब फर्स्ट क्वेश्चन से देखते हैं। तो चलिए, तो पहला क्वेश्चन कहता है कि रिक्त स्थानों को भरिए। क्या कहता है, रिक्त स्थानों को देखिए। पहला बॉक्स में देखिए ए का वैल्यू दिया हुआ है सेवन, डी का वैल्यू दिया हुआ है थ्री, एन का वैल्यू दिया हुआ है एट और एन बराबर वाट है। तो चार गो पद में से ए डी एन एन में से चार में से हमेशा तीन पद दिया रहेगा, तीन पद हमेशा दिया रहेगा और एगो पद गायब है। जैसे पहला में देखिए कि एन गायब है, दूसरा क्वेश्चन में क्या देख रहे हैं फर्स्ट के सेकंड में कि ए भी दिया हुआ है और डी इसमें गायब है, एन भी दिया हुआ है, एन भी दिया हुआ है। तीसरा क्वेश्चन में देखिए कि ए गायब है तो इधर तीनों दिया हुआ है। इसमें देखिए कि दो को दिया हुआ है और एन गायब है, तीनों चौथा भी दिया हुआ है। तो हमेशा देखिएगा कि इसी तरह से सवाल बनना दिया हुआ है, एगो चार पद में से एक पद हमेशा गायब रहेगा। तो उस पद को निकालने के लिए जो अभी फार्मूला हम लोग पढ़े हैं उसी फार्मूला पर सवाल पूरा बनना है। तो आइए हम लोग फर्स्ट का फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
तो एक्सरसाइज अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं 5.2। इसका फर्स्ट का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, हम लोग किताब से देख लीजिए। ए इजकल टू लिखा हुआ है कितना, सेवन, डी इजकल टू कितना लिखा हुआ है थ्री, और एन इजकल टू कितना लिखा हुआ है एट, और एन इजकल टू क्या है व्हाट है। यही आपको पता करना है, इसी को पता करने के लिए कहा जा रहा है। तो चलिए देखते हैं हम लोग कितना होगा। तो देखिए फार्मूला बस एक ही गो है, एन निकालना है। तो एन के लिए क्या फर्क है फार्मूला, एन के लिए क्या फर्क है, तो एन निकालने के लिए देखिए आठवां पद है, आठ पद है, एन का वैल्यू देख लीजिए एट है, तो एट के लिए क्या formula A plus seven D हो जाएगा। बोले थे कि एक कम करके बोलना है, क्योंकि फार्मूला होता है, देख लीजिए आपको पूरा फार्मूला जो है N equal to A plus N minus one D यह होता है। तो आपको एन का जब वैल्यू पता हो तो एक कम करके बोलना है, ठीक है। अब जैसे एन का वैल्यू पता था एट था, तो एट है तो एट में से एट में से वन कम कर देंगे सेवन होगा, तो सेवन डी बोलना है हमेशा इसी तरह का। तो चलिए देखिए ए का वैल्यू कितना है सेवन है, देखिए सेवन लिख दिए, प्लस है प्लस लिख दिए, सेवन है सेवन लिख दिए, इंटू डी का वैल्यू कितना है थ्री, थ्री लिख दिए, सेवन का सेवन हो गया, प्लस सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन हो गया, ट्वेंटी वन में सेवन जोड़ दीजिए ट्वेंटी एट हो गया, हो गया आंसर। देखिए कितना आसान है। तो ये चैप्टर बहुत आसान है, केवल आपको ध्यान देना है। तो देखिए ये पद निकल गया, अब इसी का दूसरा निकालना चाहते हैं तो दूसरा देखिए, दूसरा में क्या मिसिंग है, क्या नहीं पता करना है। तो देखिए ए इक्वल टू लिखल है माइनस एटीन, डी जो है इसका गायब है, मिसिंग है, और क्या है एन दिया हुआ है टेन, और इसका एन भी दिया हुआ है, एन कितना है जीरो। तो देखिए एन पता है टेन, एन पता है टेन, इसलिए ए एन बराबर हो जाएगा ए प्लस टेन पता होने के चलते टेन में से एक कम करके बोलेंगे तो क्या होगा नाइन डी। एन का वैल्यू कितना है जीरो, देख लीजिए एन का वैल्यू कितना है जीरो है। ए का वैल्यू क्या है माइनस एटीन प्लस नाइन का नाइन है, और डी का वैल्यू पता करना है इसलिए डी रह जाएगा, ठीक है। हम लोग डी का वैल्यू नहीं है इसलिए डी रह जाएगा, ठीक है। एन का वैल्यू जीरो बैठा दिए, इक्वल है इक्वल लिख दिए, ए का वैल्यू माइनस एटीन था माइनस एटीन लिख दिए, प्लस है प्लस लिख दिए, नाइन के नाइन लिख दिए, और डी फाइंड करना है, डी मिसिंग है, डी पता करना है तो डी के डी रह गया। अब देखिए जीरो के तो जीरो हो गया, जीरो का कोई वैल्यू नहीं है, माइनस इधर आएगा तो क्या होगा, प्लस एटीन हो जाएगा, इधर क्या हो गया नाइन डी, तो एटीन में जीरो जोड़ेंगे तो एटीन ही रह जाएगा, इसलिए जब डी बराबर करेंगे तो डी के साथ नाइन है वो बाई में चला जाएगा, डी के साथ नाइन है वो कहाँ चल जाएगा, बाई में चल जाएगा, और एटीन ऊपर हो जाएगा। कितना बार में कट जाएगा, टू बार में, तो डी का वैल्यू टू आ, आंसर हो गया। देखिए कितना आसान है। अब इसका थर्ड क्वेश्चन देख लीजिए, क्या कर रहा है थर्ड, तो ए इजकल टू वाट, ये शुरू में ए गायब है, ठीक है, और क्या है D is equal to minus three है, और एन इजकल टू एटीन दिया हुआ है। किताब में देख लीजिए सब क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, और N is equal to minus five है, हो गया। तो जब इतना हो गया तब अब देखते हैं हम लोग क्या है इसे। तो फार्मूला तो जानिए रहे कि ए एन के लिए एक ही को फार्मूले है, और एन भी पता है, देखिए फिर है पता एन, एन पता है एटीन है, तो क्या लिखाना होगा सेवेंटीन डी, एक कम करके लिखना रहता है। तो ए प्लस सेवेंटीन डी, कहाँ से सेवेंटीन डी लिख रहे हैं समझ में आ रहा है ना, यहाँ एटीन है तो एक कम करके लिखना, हमेशा फार्मूला में याद रखिएगा, एन जब पता होगा तब, एन जब क्लियर पता है तब ऐसा करना है, जब एन नहीं पता होगा तो नहीं कर सकते हैं। तो आपको हमेशा देखिए अभी तक तीन गो सवाल बनाए हैं, तीनों सवाल में एन का वैल्यू है, इसलिए कम कम करके लिख रहे हैं, ठीक है। अब आइए एन का वैल्यू देख लीजिए माइनस फाइव है, ए का वैल्यू फाइंड करना है, प्लस के प्लस सेवेंटीन के सेवेंटीन, और डी का वैल्यू देख लीजिए माइनस थ्री है, माइनस फाइव के फाइव हो गया, ए के ए हो गया, प्लस और माइनस माइनस हो गया, सेवेंटीन थ्री जा फिफ्टी वन हो गया, कितना हो गया फिफ्टी वन। अब क्या है माइनस फाइव के फाइव हो गया, और माइनस फिफ्टी वन है इस साइड ले आनी है तो प्लस फिफ्टी वन हो जाएगा, और इधर क्या बच रहा है ए, इस तरह से ए इक्वल टू करेंगे तो फिफ्टी वन में से फाइव लेस कर देंगे तो कितना हो जाएगा फोर्टी सिक्स। देख लीजिए आंसर हो गया। तो ये भी बहुत आसान था, ठीक है। अब हम लोग आगे देखते हैं क्या है, कितना कह रहा है। अब आगे आइए, फोर क्वेश्चन के बाद फिफ्थ फोर क्वेश्चन में थर्ड तक क्लियर हो गया। फोर क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। फोर क्वेश्चन कह रहा है, देख लीजिए बुक में कि A is equal to minus eighteen point nine है, D is equal to two point five है, एन इजकल टू वाट है, और n equal to three point six है, n equal to three point six है, ठीक है। इतना चीज क्वेश्चन में दिया हो तो इसमें अभी क्या है मिसिंग, एन मिसिंग है। तो एन देखिए निकालने का दो गो प्रोसेस है, एन निकालने का दो प्रोसेस है। पहला प्रोसेस तो आपको हम जनरल रूल से बता दे रहे हैं जैसे बनता है, लेकिन एक और बता दे रहे हैं जिसको हम सबसे ज़्यादा बार यूज करेंगे इस चैप्टर को सॉल्व करने में। इस चैप्टर का, इस चैप्टर के अगला चैप्टर भी आएगा उसमें भी सॉल्व करने में, क्योंकि उससे थोड़ा सा फास्ट और पहले ही क्लियर बन जाता है। तो चलिए अभी जनरल फार्मूला से बनाते हैं। N equal to A plus, अब अभी एन देखिए पता नहीं है, तो जब एन पता नहीं है तो पूरा फार्मूला लिखेंगे। क्या पूरा फार्मूला होता है, A plus N minus one D. अब बोलिए एन का वैल्यू कितना है, तो एन का वैल्यू देखिए थ्री पॉइंट सिक्स है। ए का वैल्यू कितना है, तो माइनस एटीन पॉइंट नाइन है, ए का वैल्यू लिख दिए। फिर प्लस है तो प्लस लिख दिए, एन माइनस वन है लिख दिए सेम टू सेम, काहे कि एन फाइंड करना है, पता करना है। और डी का वैल्यू देखिए लिखा हुआ है टू पॉइंट फाइव, तो टू पॉइंट फाइव लिख दिए। अब आगे बढ़िए, थ्री पॉइंट सिक्स लिख दिए। ये माइनस है, ये माइनस इस साइड में आ रहा है, इक्वल के इस साइड में, तो माइनस इधर आने के बाद क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा eighteen point nine plus two point five को एन से करेंगे तो टू पॉइंट फाइव एन, और टू पॉइंट फाइव का वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू पॉइंट फाइव को वन से करेंगे तो टू पॉइंट फाइव रह जाएगा। पहले तो ये दोनों को ऐड कर दीजिए, जोड़ दीजिए दोनों को, नाइन और सिक्स जोड़ेंगे तो फाइव फिफ्टीन हो जाएगा का फाइव, अब एटीन और थ्री ट्वेंटी वन और वन ट्वेंटी टू हो जाएगा, ठीक है, हो गया। इधर से इधर ले आने हैं और इजकल टू यहाँ इजकल टू होता, इको प्लस हो गया है, ठीक है। पहले ये तो सेम हो गया, ये प्लस माइनस में था, इधर ले आए तो प्लस हो गया, और इधर जो बचा से बच गया। ट्वेंटी फाइव को एन से किए तो टू पॉइंट फाइव को एन से किए तो two point five N, two point five को वन से किए तो टू पॉइंट फाइव रह गया। अभी दोनों को ऐड कर दिए तो इतना हो गया। और ये देखिए माइनस में है, अब इसको भी इधर ले आना रहे हैं तो माइनस में है तो इधर आके क्या होगा, प्लस में टू पॉइंट फाइव, और इधर क्या बचा टू पॉइंट फाइव एन बचा। अभी दोनों को ऐड कर दीजिए, क्या आएगा ऐड करने के बाद, ऐड करने के बाद देखिए टू पॉइंट फाइव में यदि ऐड कर देते हैं two point twenty two point five में टू पॉइंट फाइव ऐड कर देते हैं तो क्या आएगा, तो फाइव को फाइव से करेंगे तो जीरो, और ट्वेंटी टू और टू ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। और इधर कितना है, टू पॉइंट फाइव हो गया एन। इसलिए जब एन इजकल टू करिएगा, ठीक है, एन इजकल टू करिएगा तो एन का जो वैल्यू है टू पॉइंट फाइव वो नीचे हो जाएगा और ट्वेंटी फाइव ऊपर चला जाएगा। इसका यदि पॉइंट हटाते हैं टू पॉइंट ट्वेंटी फाइव और टू पॉइंट फाइव, इसका पॉइंट हटाते हैं तो ऊपर टेन चला जाएगा। पॉइंट हटता है तो पॉइंट के बदला में वन, और इधर एक डिजिट है तो देखो जीरो, ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव कट गया, टेन आ गया आंसर। ठीक है, तो एक तो एन निकालने का यह विधि हुआ। ठीक है, एक और एन निकालने का विधि सिखा रहे हैं, इसी विधि का हम सबसे ज़्यादा यूज करेंगे। तो देख लीजिए वह एन है क्या, तो देखिए एन बराबर एक और है, ये तो एक फार्मूला आप देख लीजिए एन निकालने का, यह प्रोसेस, यह तो जनरल फार्मूला है, सही लिखा है, standard form of a A N term का जो फार्मूला है A N equal to A plus N minus one D, यह हो गया। ठीक है, ज़्यादा करके इसी पर बताते हैं, लेकिन आपको देखिए एक और बता दे रहे हैं, वह क्या है देख लीजिए, A N minus A plus D by D. देखिए एन निकालने का एक भी फार्मूला है, यह फार्मूला कुछ नया नहीं है, उसी का solution करके निकाला हुआ फार्मूला है, लेकिन इसे एक ही स्टेप में बनते चला जाता है। देख लीजिए हम बना रहे हैं, जैसे देख लीजिए इसमें बनाए थे टेन आंसर आया था, देखिए इसमें भी बनाएंगे टेन आंसर आएगा। देखिए ए एन कितना है, तो ए एन का वैल्यू देख लीजिए क्वेश्चन में थ्री पॉइंट सिक्स लिखा हुआ है, ए एन का वैल्यू कितना है थ्री पॉइंट सिक्स हो गया, माइनस और ए का वैल्यू क्या है, क्योंकि अब ए का वैल्यू बैठाना है, तो ए का वैल्यू क्या है माइनस एटीन पॉइंट नाइन हो गया। फिर क्या है प्लस है, प्लस लिख दिए। फिर डी का वैल्यू कितना है तो टू पॉइंट फाइव है, तो टू पॉइंट फाइव लिख दिए, बाई डी का वैल्यू कितना है तो टू पॉइंट फाइव है। ठीक है, अब आइए माइनस और माइनस क्या हो गया प्लस हो गया, इसलिए दोनों को जोड़ दीजिए। नाइन में सिक्स जोड़ देंगे तो फिफ्टीन के फाइव हो जाएगा, एटीन और थ्री ट्वेंटी वन और वन कैरी था ट्वेंटी टू हो गया, और प्लस क्या लिखा हुआ इधर टू पॉइंट फाइव लिखा हुआ है तो टू पॉइंट फाइव हो गया, और नीचे क्या है टू पॉइंट फाइव, इसको तो सेम उतारते जाना। ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव में टू पॉइंट फाइव जोड़ेंगे तो ट्वेंटी फाइव पॉइंट जीरो आ जाएगा, और नीचे क्या है टू पॉइंट फाइव, इसका पॉइंट यदि हटाते हैं तो क्या आएगा ट्वेंटी फाइव आ गया। और इसका पॉइंट हटाते हैं तो पॉइंट के बाद इधर एक डिजिट है इसलिए टेन आएगा। ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव कट जाएगा, कितना बचेगा, टेन, आंसर हो गया। देखें तो एन निकालने का ये भी एगो प्रोसेस है, तो हम ज़्यादा करके इसी प्रोसेस का यूज करेंगे एन फाइंड करने में, ठीक है। तो चलिए हम लोग अब आगे क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो इसका फोर क्वेश्चन हो गया, इसका फिफ्थ क्वेश्चन देख लीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन क्या कहता है, A is equal to three point five, D is equal to zero, N is equal to one hundred five और A N is equal to what. तो A N is equal to what देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में बना लिए हैं। A N is equal to what देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में आप बनाए हैं, तो आप इसी प्रोसेस से आप सॉल्व कर लीजिएगा, आपको आंसर आ जाएगा। तो हम आपको प्रैक्टिस करने के लिए इसको छोड़ दे रहे हैं, इसको आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा, अभ्यास कर लीजिएगा, है ना। फर्स्ट का फर्स्ट क्वेश्चन की तरह ही अभ्यास कर लेना है, ठीक है, अभ्यास करना है, प्रैक्टिस कर लेना है, ठीक है। तो इसको आप छोड़ दे रहे हैं, उसको भी जब बनाइएगा तो बनाने के बाद आपको निकल जाएगा। एन का जो वैल्यू आएगा वह थ्री पॉइंट फाइव के लगभग आएगा। आप बना के देख लीजिएगा इसको। आगे देखते हैं हम लोग। अब टू क्वेश्चन आइए। टू क्वेश्चन कहता क्या है, पहले तो क्वेश्चन देख लेते हैं, तब solve karenge हम लोग। कहता है कि निम्नलिखित में सही उत्तर चुनिए और उसका औचित्य दीजिए, ठीक है। सही चुनना है, लेकिन ये मान लीजिए कि नाइन्टी सेवन है, सेवेंटी सेवन है, माइनस सेवेंटी सेवन है, माइनस एटी सेवन है, तो कौन ऐसा पद है जो इसका इस एपी का टेन सेवन फोर डैश डैश का तीसवां पद है, थर्टीन टर्म पर आएगा, कौन ऐसा पद है इसमें से, ठीक है। उसी तरह से नीचे वाला भी है, ठीक है। तो आपको हम फर्स्ट क्वेश्चन solve कर दे रहे हैं, सेकंड आप solve करके देख लीजिएगा, क्योंकि दोनों सेम क्वेश्चन है, बनाना सेम है। तो देखिए कैसे करते हैं। टू का फर्स्ट एपी दिया हुआ है, टेन है, सेवन है, फोर है, डैश डैश है, और क्या कह रहा का तीसवां पद पता करना है, माने एन है, एन ही हो गया, ठीक है। तो बोलिए ए इजकल टू क्या दिखा रहा, तो ये आपका देख लीजिए टेन है, डी कैसे निकलता है? तो डी जानते हैं कि सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को लेस करने से डी होता है, तो सेवन में से टेन लेस कर दिए, माइनस थ्री हो गया। और क्या है, और क्या है, तो एन is equal to देख रहे हैं कि थर्टी है। और कौन चीज़ पूछ रहा है? तीसवां पद मतलब ए थर्टी पूछ रहा है, कितना होगा, माने ए एन पूछ रहा है, ठीक है। तो एन अभी देखिए बहुत बार ऊपर ही फर्स्ट क्वेश्चन में ही सॉल्व किए थे, एन कैसे निकाला जाता है, लेकिन फिर भी कर दे रहे हैं। ए थर्टी is equal to क्या होगा, ए प्लस, जब एन का वैल्यू थर्टी रहता तो क्या लिखाता है, ट्वेंटी नाइन डी। क्लियर है ना ये बात? अब बात क्लियर है ना कि यदि थर्टी एन का वैल्यू थर्टी हो तो A plus twenty nine D होगा, यदि ए का वैल्यू फिफ्टी हो तो ए प्लस फोर्टी नाइन डी होगा। इस तरह से फार्मूला चलता ही है। चलिए ए का वैल्यू देख लेते हैं, ऊपर में टेन दिया हुआ है, टेन लिख लिए, प्लस ट्वेंटी नाइन के ट्वेंटी नाइन लिख दिए, इन टू डी का वैल्यू कितना है तो माइनस थ्री निकाले हैं तो माइनस थ्री हो गया। टेन का तो टेन हो गया, प्लस और माइनस क्या हो गया, माइनस हो गया। थ्री को नाइन से करिए, नौ तिया सत्ताईस के साथ हाथ में तीन और तीन छः, तीन है नौ तिया सत्ताईस के साथ हाथ में दो बचा, तीन दूनी के छः सात आठ, एटी सेवन आया। और टेन में से एटी सेवन माइनस करेंगे तो माइनस सेवेंटी सेवन आएगा। यही आपका आंसर है। तो ये आंसर सेवेंटी सेवन किसमें है, देखिए बुक में, तो सी ऑप्शन में है। कौन ऑप्शन में है, सी ऑप्शन में है, सी आंसर हो जाएगा। तो आप इसी तरह से आप क्वेश्चन नंबर सेकेंड भी सॉल्व कर लीजिएगा। ये आपको प्रैक्टिस करने के लिए दे रहे हैं, ठीक है। ये आपको किसके लिए छोड़ दे रहे हैं, प्रैक्टिस करने के लिए। आप इसको प्रैक्टिस कर लीजिएगा, इसी तरह से बनाना है। देखिए इसमें पूछ रहा है ग्यारहवां पद, तो आपको फार्मूला होगा, आप इस पर बना लीजिएगा। ग्यारहवां पद पूछ रहा है तो ग्यारहवां पद का मतलब हुआ ए प्लस टेन डी। इसी फार्मूला पर आप सॉल्व करिए, आपको आंसर आ जाएगा बना करके। आप इसको ट्राई कर लीजिएगा। तो इसका देखिएगा जब सॉल्व करिएगा तो आपको ट्वेंटी टू आंसर आएगा। तो यह ट्वेंटी टू किसमें है, बी में है, आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी फार्मूला पर करिएगा। ग्यारहवां पद बोला है इसलिए ए प्लस टेन डी हुआ है, ये आप प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। चलिए अब आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड में। कह रहा है कि निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में रिक्त स्थानों बॉक्सेस के पदों को ज्ञात कीजिए। देखिए पहला पद दिया हुआ है टू, ठीक है, और दूसरा पद दिया हुआ है बॉक्स में खाली जगह है नहीं है, और थर्ड दिया हुआ है ट्वेंटी सिक्स। इसको पता करने का दो गो रूल है, एगो ट्वेंटी सिक्स क्योंकि मिडिल टर्म पता करना है, मिडिल टर्म का रूल होता है दो, लेकिन तीन गो हो तब ऐसा कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं कि आपको इस पद को इस पद को दोनों को जोड़ दीजिए, ट्वेंटी सिक्स और टू जोड़ दिए ट्वेंटी एट, और ट्वेंटी एट का हाफ करिएगा तो फोर्टीन, यही हो जाएगा आपका बीच के टर्म में फोर्टीन। तो यह हो गया ऐसा ही, लेकिन आपको देखिए दूसरा तरह से देख बता रहे हैं।
थ्री का फर्स्ट है आपका टू दिया हुआ है, आगे बॉक्स दिया हुआ है, फिर ट्वेंटी सिक्स दिया है। तो एक तो बता दिया कि दोनों को ऐड करके निकाल देना है। दूसरा आपके पास उपाय है कि देखिए आपको थर्ड टर्म दिया हुआ है, ये फर्स्ट टर्म है ए is equal to to है, सेकेंड टर्म नहीं पता है, और ये क्या है थर्ड टर्म पता है, तीसरा टर्म है मतलब ए थ्री है, या ए एन भी कह सकते हैं इसको। ए थ्री को क्या कह सकते हैं, ए एन मतलब अंतिम पद है, ट्वेंटी सिक्स है, और तीसरा पद है इसलिए एन बराबर भी कह सकते हैं कि थ्री है, तीन को पद है। तो आपको क्या करना है, पहले तो डी पता कर लेना होगा, ठीक है, और डी पता करके भी आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इसके अनुसार आपको क्या करना है, डी निकालने के लिए अभी तुरंत पढ़े थे कि ए थ्री के लिए क्या फार्मूला होगा, क्योंकि तीन को पदे है इसलिए ए थ्री लिख रहे हैं, तो ए प्लस टू डी होगा, ठीक है। ए थ्री का वैल्यू कितना है, ट्वेंटी सिक्स है, ए का वैल्यू कितना है, टू है, और टू डी के टू डी रह गया। ट्वेंटी सिक्स में से इधर है प्लस टू है, इधर आके माइनस टू हो जाएगा, और इधर क्या बचा, टू डी बचा। इसको कर देंगे तो कितना होगा, ट्वेंटी फोर, और इधर क्या हो गया, टू डी। इसलिए जब डी इक्वल टू करिएगा तो टू नीचे हो जाएगा, ट्वेंटी फोर ऊपर हो जाएगा, कितना बार में कट जाएगा, ट्वेल्व बार में। तो आपको कौन पद निकालना है, फर्स्ट पद तो पता है, सेकंड पद या दूसरा पद नहीं पता है। तो सेकंड पद के लिए क्या फार्मूला हो जाएगा, ए प्लस डी, ये नहीं फार्मूला होगा। ए टू के लिए क्या होगा, सेकंड, तो ए का वैल्यू कितना है आपका, ए का वैल्यू देख लीजिए टू है, और प्लस डी का वैल्यू कितना है, ट्वेल्व, टू और ट्वेल्व कितना हो गया, फोर्टीन। देखें आंसर आ गया। तो क्या भराएगा, तो एगो ऐसे पता किया जाता है, लेकिन टू टर्म है, यदि शॉर्ट में पता करना चाहते हैं तो शॉर्ट में पता करने के लिए टू है, ट्वेंटी सिक्स है, उसको टू से डिवाइड कर दीजिए, ट्वेंटी एट बाई टू काट दीजिए, क्या आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा। यह मिड टर्म निकालना था इसलिए ऐसा हो पाया, ठीक है। और ऐसे जो है पूरा प्रोसेस हो गया कि पहला टर्म पता है, सेकंड टर्म मिसिंग है, थर्ड टर्म दिया हुआ है। तो फर्स्ट टर्म पता हो गया, तीन गो टर्म है इसलिए लास्ट टर्म भी पता हो गया। मिडिल टर्म निकालने के लिए पहले हम लोग डी पता किए, और जब डी निकल गया तब सेकंड टर्म निकाल दिए, ए प्लस डी, ए का वैल्यू लिख दिए, डी का वैल्यू अभी ट्वेल्व निकाले थे, जोड़ दिए तो फोर्टीन हो गया, ठीक है। तो इसी तरह से और भी बॉक्स का सवाल बना सकते हैं। एक क्वेश्चन और भी आपको सेकंड सॉल्व कर दे रहे हैं, इसको इसी तरह से प्रैक्टिस करिएगा। मेन आपका क्वेश्चन फोर से है, चलिए, लेकिन फिर भी आपको सेकंड भी समझा देते हैं कि कैसे करिएगा।
थर्ड का सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए तो थर्ड का सेकंड में पहले कह रहा है कि पहला ही बॉक्स मिसिंग है, फिर सेकंड बॉक्स में थर्टीन है, थर्ड बॉक्स फिर मिसिंग है और फोर्थ बॉक्स में थ्री है। ठीक है, तब इसमें क्या करना चाहिए, देखिए ये फर्स्ट बॉक्स कितना है नहीं पता है, ए नहीं पता है, सेकंड पता है, थर्ड नहीं पता है और फोर्थ टर्म पता है कि थ्री है। तो आप कह सकते हैं कि A two is equal to thirteen. तो इसके अनुसार क्या निकलता है बात, इसके अनुसार बात यही निकलता है कि ए टू का मतलब हुआ A plus D, A two का वैल्यू फार्मूला क्या होगा, A plus D I equal to thirteen. यह हो गया आपका पहला इक्वेशन, ऐसा करके बनाना होगा। अब दूसरा देखिए, तीसरा ये चौथा फार्मूला पता है या चौथा टर्म पता है, तो फिर कर दीजिए A four is equal to three, ये चौथा टर्म है, पहला दूसरा तीसरा चौथा, तो A four is equal to three. A four का क्या फार्मूला होगा, A plus three D I equal to क्या है, थ्री। ये हो गया आपको सेकेंड। ऐसा आपको बहुत ही इस एक्सरसाइज में आएगा solution करने के लिए। ये मतलब दो गो इक्वेशन वाला लीनियर इक्वेशन पढ़े होंगे, रेखिक समीकरण, दो चर वाला रेखिक समीकरण, तो उसी तरह से यह बनेगा। दो चर वाला ए प्लस डी, उसमें एक्स और वाई रहता था, इसमें ए और डी रहेगा, तो उसी समीकरण की तरह इसको सॉल्व करना है। तो यहाँ देखिए पहला इक्वेशन हो गया ऊपर और नीचे सेकंड, तो सेकंड के नीचे फर्स्ट उतार दीजिए, ए प्लस डी और इक्वल टू थर्टीन, यह मेरा फर्स्ट है। और क्या किया जाता है, सॉल्व किया जाता है, साइन बदल दीजिए, माइनस माइनस माइनस, ये कट गया। थ्री में से वन डी कम कर दीजिए तो टू डी हो जाएगा, और थ्री में से थर्टीन कर दीजिए तो माइनस टेन हो जाएगा। अब इसको क्या करते हैं, देख लीजिए इधर सॉल्व कर देते हैं। तो इसलिए जब डी इक्वल टू करेंगे तो माइनस टेन बाई टू हो जाएगा, टू से टेन कट जाएगा माइनस फाइव बार में, ठीक है, माइनस फाइव हंड्रेड डी का वैल्यू हो गया। उसके बाद क्या करते हैं, इस समीकरण फर्स्ट में डी का मान रखने पर, putting the value of D in equation first, ऐसे इंग्लिश में लिख देते हैं। तो क्या है फर्स्ट आपका, देख लीजिए फर्स्ट क्या है, फर्स्ट आपका इक्वेशन में लिखा हुआ है A plus D equal to thirteen. A के जगह ए तो फाइंड करना है, डी का वैल्यू कितना आया है माइनस फाइव, Equal to thirteen. जब ए कर देंगे तो माइनस फाइव है, इसको इस साइड ले जाएंगे तो प्लस फाइव हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा बोलिए, थर्टीन में फाइव जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। ठीक है, तो आपका देखिए यहाँ का भरा गया कि यहाँ पर एटीन भराएगा, इसमें कौन भराएगा एटीन, तो एक तो पता हो गया एटीन, एगो का आंसर आ गया, पहला बॉक्स का आंसर आ गया कि एटीन आ गया। अब एक बॉक्स और है जो ए थ्री पूछ रहा है, ए थ्री, तो ए थ्री के लिए क्या करना चाहिए हमको, ए थ्री के लिए ए प्लस टू डी करना चाहिए। ए प्लस क्या करना चाहिए, टू डी। तो ए का वैल्यू क्या है, ए का वैल्यू आपका देखिए यहाँ एटीन है, प्लस टू हो गया, और डी का वैल्यू कितना है, तो डी का वैल्यू देख लीजिए ऊपर माइनस फाइव निकाले हैं तो माइनस फाइव हो गया। अब इसके बाद क्या होगा से देख लीजिए, तो इसके बाद यही होगा कि एटीन के तो एटीन हो गया, और प्लस और प्लस और माइनस माइनस हो गया, फाइव टू जा टेन हो गया। तो एटीन में से टेन लेस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, एटीन में से टेन लेस करेंगे तो एट आएगा, तो आपका तीसरा जो बॉक्स है उसमें एट भरा जाएगा। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है। तो आप इसी तरह से तीन गो क्वेश्चन और है, इसी को कर लीजिएगा। देख लीजिए यहाँ फर्स्ट टर्म दिया हुआ है, मैंने ए इक्वल टू पता है, ये लास्ट टर्म दिया हुआ है, ए एन दिया हुआ है, और सेकेंड टर्म है, तो इसमें पहले आपको डी पता करना होगा। ठीक है, फर्स्ट टर्म से ही हो जाएगा, और ए का वैल्यू बैठा दीजिएगा तो इसे डी निकल जाएगा। तो इसी तरह से यह क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। मेन हम लोग फोर क्वेश्चन से आ रहे हैं, फोर क्वेश्चन देखिए कैसे करना है। <clears throat> तो क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या है से, ठीक है, फोर कहता है, ठीक है, थर्ड क्वेश्चन बन नहीं जाएगा, नहीं बनेगा तो एक अच्छा थर्ड भी एक और देख देते हैं, नहीं तो कल लग रहा है कि कंफ्यूज आप लोग हो जाइएगा कि बहुत सा क्वेश्चन छूट गया, नहीं समझ में आ रहा है। तो चलिए देखिए आपका है, कह रहा है कि पहले फाइव है, फिर बॉक्स दिया हुआ है, फिर बॉक्स दिया हुआ है, और फिर लास्ट टर्म में nine integer one by two दिया हुआ है। ठीक है, बाकी दो क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस कर लीजिएगा, लेकिन इसको क्वेश्चन को हम फिर भी सॉल्व कर देते हैं। देखिए तो ये आपका ए इक्वल टू क्लियर है कि फाइव है, ठीक है, और ये फोर टर्म है, ए फोर कहिए, ये है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, तो ये four equal to nine integer one by two है, इसको सीधा कर दीजिएगा, नाइन टू जा eighteen, eighteen one nineteen by two है, हो गया। तो आपको क्या करना है कि ए फोर का क्या फार्मूला होगा, तो ए फोर बराबर फार्मूला होगा A plus ए प्लस थ्री डी, ये नहीं फार्मूला होगा। ए फोर का क्या फार्मूला होगा, ए प्लस थ्री डी। तो ए फोर का वैल्यू कितना है, नाइन, नाइनटीन बाई टू, तो लिख दिए नाइनटीन बाई टू। ए का वैल्यू देखिए यहाँ लिखा हुआ फाइव, तो लिख दिए फाइव, और यहाँ थ्री डी है तो थ्री डी रह गया। सॉल्व करिए, नाइनटीन बाई टू रह गया, ये प्लस है इधर लिख जाएंगे तो माइनस हो जाएगा फाइव, और नीचे क्या होगा वन, और इधर क्या हुआ थ्री डी। अब देख लीजिए टू और वन का एलसीएम टू हो गया, ठीक है, और वन को नाइन्टी से करेंगे नाइन्टी, टू को फाइव से करेंगे तो टेन, और इधर हो गया थ्री डी, ठीक है। और आगे सॉल्व करके देख लीजिए क्या होगा, हम्म, और क्या निकलेगा, और देख लीजिए यहाँ पर थ्री डी आ गया। थ्री डी के बाद क्या है, इसके बाद और सॉल्व करिएगा तो लिखिए नाइनटीन में से टेन लेस कर दिए तो नाइन बाई टू, और इधर का हो गया थ्री डी। इसलिए जब डी इजकल टू करिएगा तो नाइन बाई टू तो ही है, और डी के साथ थ्री है, थ्री बाई में वैल्यू चल जाएगा, थ्री से कर देंगे थ्री बार में तो थ्री बाई टू डी का वैल्यू आ गया। अब आपको क्या क्या चाहिए इसमें, डी का तो वैल्यू निकल गया, ए का वैल्यू गिवन है, तो देखिए दूसरा पद चाहिए और तीसरा पद चाहिए। कौन कौन पद चाहिए, दूसरा पद, तो दूसरा पद के लिए क्या होगा, ए प्लस डी होगा, ये ना फार्मूला पढ़े हैं। दूसरा पद सेकंड पद के लिए क्या होगा, ए प्लस डी होगा। तो ए का वैल्यू आपका देख लीजिए, ए का वैल्यू आपका फाइव है, फाइव लिख दिए। डी का वैल्यू अभी निकाले हैं, डी का वैल्यू कितना निकाले हैं, थ्री बाई टू, तो लिख दिए थ्री बाई टू। तो इसको कर दीजिए, टू को फाइव से करेंगे टेन और टेन में थ्री से करेंगे तो थर्टीन बाई टू हो गया। तो यह आपका जो दूसरा का बॉक्स था उसमें यही भराएगा आंसर। तीसरा भी बॉक्स खाली है, तीसरा भी बॉक्स खाली है, तो तीसरा बॉक्स के लिए क्या होगा, ए थ्री के लिए क्या होगा formula, A plus two D होगा। ए में क्या लिखाएगा, ए में आपका फाइव लिखाएगा, टू के टू हो गया, और डी का वैल्यू क्या लिखाएगा, तो डी का वैल्यू देख लीजिए थ्री बाई टू है, टू से टू कट गया, तो इधर क्या बचा फाइव, और प्लस इधर क्या बचा थ्री, तो फाइव और थ्री मिलके क्या हो गया एट, आपका ये भी हो गया, ठीक है। तो यह आपका हो गया तीसरा पद, तो एक बॉक्स तीसरा बॉक्स में ही भरा जाएगा। तो यह आपका थर्ड भी हो गया है ना। तो हम लोग थर्ड का थर्ड क्वेश्चन भी solve कर लिए, और फोर और फाइव इसी प्रोसेस से बना करके आपको solve कर लेना है। अब हम लोग फोर क्वेश्चन से चलते हैं, इधर कंटिन्यू चलेंगे। इधर देख लीजिए क्या कहना चाहता है फोर। एपी दिया हुआ है, कार एपी में है थ्री एट थर्टीन एटीन का कौन सा पद सेवेंटी एट होगा। इसी तरह से पद जाएगा तो इसमें सेवेंटी एट केवा नंबर पर आएगा, ठीक है, तो क्वेश्चन तो हम लोग समझ गए। फिर एक बार और बड़े अच्छा से समझ लीजिए कि एक वो एपी है, एपी में लिखा हुआ है कि फोर क्वेश्चन का कि थ्री है, एट है, थर्टीन है, एटीन है, और इसी तरह से टर्म आगे जा रहा। और टर्म जाने पर केवन नंबर पर यह सेवेंटी एट आएगा लास्ट में। इसको इस तरह से बढ़ेंगे तो कितना नंबर पर यह सेवेंटी एट नंबर आएगा, तो एन पूछना चाह रहा है, क्योंकि आपके पास देखिए ए पता है, ए कितना दिखा रहा है, थ्री दिखा रहा है। डी निकालने का क्या प्रोसेस है कि सेकंड में से फर्स्ट को लेस कर दीजिए, एट में से थ्री लेस कर दीजिए, कोई भी सेकंड में से सेकंड में से फर्स्ट लेस करिए, या थ्री में से सेकंड लेस करिए, फोर में से थर्ड लेस करिए, कोई से करिएगा सेम डिफरेंस आएगा। तो यही कॉमन डिफरेंस होता है। एट में से थ्री कम कर दिए, फाइव हो गया। और आपको देखिए ए एन भी दिया हुआ है, A N is equal to seventy eight है, और इसमें N is equal to what है यही नहीं पता है। तो ऐसे जानते हैं कि चार गो बात होता है, ए होता है, डी होता है, ए एन होता है, एगो एन होता है। तो एन मिसिंग है, तो एन निकालने के लिए देख लीजिए, अभी हम लोग पहले पढ़ चुके थे, शॉर्ट में हम बोले थे कि इसी फार्मूला से हम ज़्यादा बनाएंगे, और एगो पूरा फार्मूला से दोनों तरह से बताए थे। तो सेकंड जो बताए थे उसी से बना दे रहे हैं। क्या था, A N minus A plus D by D, ये नहीं बताए थे। और एक और फार्मूला था उसको भी बताए थे, तो इसी पर बना दे रहे हैं। ए एन के जगह पर क्या लिखे देख लीजिए, ए एन के जगह पर क्या दिखा रहा है, सेवेंटी एट माइनस ए के जगह पर क्या दिखा रहा है, थ्री, प्लस है तो प्लस लिख दिए। डी के जगह पर क्या दिखा रहा है, फाइव, तो फाइव लिख दिए। और नीचे क्या लिखाएगा, फाइव। सेवेंटी एट में से थ्री लेस कर दीजिए, कितना आएगा, सेवेंटी फाइव आएगा। और प्लस क्या है इधर, फाइव है। सेवेंटी एट में से थ्री किया सेवेंटी फाइव, और प्लस फाइव, और नीचे फाइव है। सेवेंटी फाइव में से फाइव कर देंगे एटी, और नीचे क्या है फाइव, इसे काट देंगे तो कितना बार में आएगा, सिक्सटीन बार में कट जाएगा, सोलह पच्चीस अस्सी। तो यह जो सिक्सटीन टर्म है यही इस सवाल का आंसर है। मतलब सेवेंटी एट जो होगा सिक्सटीन टर्म पर मिलेगा। ठीक है, कहाँ पर मिलेगा, सिक्सटीन टर्म के पास। तो चलिए ये भी फोर क्वेश्चन हो गया। फाइव क्वेश्चन समझिए क्या कहता है। फाइव क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में से प्रत्येक श्रेणी में कितने पद है। इसमें भी देखिए एन ए पूछ रहा है कि कितने पद हैं, तो कितने पद माने एन पूछ रहा है, इसमें भी एन ए निकालना है। तो चलिए एन निकाल लीजिए, ए पी देख लीजिए, इसका पहला है three thirteen nineteen dash dash two hundred five. तो पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं। ए पी दिया हुआ है तो ए पी बराबर क्या लिखा हुआ है, seven thirteen nineteen dash dash two hundred five हो गया। अब क्या है, यहाँ पर देखिए ए इजकल टू साफ दिखा रहा है कि सेवन है, और डी निकालने के लिए क्या बताए थे कि सेकंड में से फर्स्ट को लेस कर दीजिए, तो थर्टीन में से सेवन लेस कर देंगे तो कितना होगा, सिक्स बचेगा। कितना होगा, सिक्स बचेगा। और एन कितना दिखा रहा है, तो एन देख लीजिए यहाँ पर है टू हंड्रेड फाइव और इसमें एन वाट है, तो एन भी देखिए यही फार्मूला से बनेगा। जब भी एन है इसी से बनाइए। और भी वो बताए हैं, एक और दोनों विधि बटता है आपको, जो है दोनों तरह का बताए हैं, ठीक है। आपको जो भी है फर्स्ट क्वेश्चन में बता चुके हैं, जो यूज करना है आप कर लीजिए। देख लीजिए A N minus A plus D by D. A N क्या है, तो ए एन देख लीजिए, ए एन आपका लास्ट टर्म टू हंड्रेड फाइव है, माइनस ए कितना है, तो ए सेवन है, तो सेवन लिख दिए, ए सेवन है, प्लस डी कितना है, तो डी आपका सिक्स है, फिर नीचे डी है तो फिर सिक्स लिखा गया। टू हंड्रेड फाइव में सेवन लेस कर दीजिए तो वन हंड्रेड नाइन्टी एट हो जाएगा, और प्लस कितना है, सिक्स है, और नीचे कितना है, सिक्स है, सिक्स लिख दिए। इसमें सिक्स जोड़ दीजिए तो टू हंड्रेड फोर आ गया, टू हंड्रेड फोर आ गया, और नीचे सिक्स है, छः बारह छः तिरी अट्ठारह हो गया, और छः चौका चौबीस, थर्टी फोर्थ टर्म हो गया। यही आपका इस सवाल का आंसर हो गया, ठीक है। देख लीजिए कितना आसान है। तो यह चैप्टर ही आसान है, इसमें कुछ है नहीं, केवल आपको पैटर्न समझ लेना है, और पैटर्न समझ गए तो कुछ नहीं है। तो उसी तरह से यदि इसका फाइव का ही फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व किए, उसमें एक और क्वेश्चन है फाइव में, उसको भी देखिए आपको सॉल्व कर दे रहे हैं, उसमें भी एन ए निकालना है। पहले तो ए पी लिख लीजिए, है क्या, eighteen fifteen half thirteen dash dash minus forty seven. देखिए यह ए पी डिक्रीज कर रहा है, घटते जा रहा है, तो घटते जा रहा है तो इसी घटते हुए क्रम में देखना है। तो आपको क्लियर दिखा रहा है कि ए इजकल टू एटीन है, D is equal to fifteen half, इस सेकेंड में से फर्स्ट लेस कर रहे हैं, एटीन होगा। तो देखिए फिफ्टीन में से एटीन लेस करिए, क्या आएगा, फिफ्टीन में से एटीन लेस करिएगा। यदि फिफ्टीन में से एटीन लेस करना रहता तो माइनस थ्री आता, लेकिन उसमें से हाफ और लेस कर देना है, तब क्या आएगा, माइनस Two integer one by half हो जाएगा। चलिए अच्छा नहीं समझ में आ रहा था और देख लीजिए, देख लीजिए यहाँ पर समझ लीजिए हम कैसे कर दे रहे हैं। एटीन में से फिफ्टीन हाफ निकालना है, फिफ्टीन हाफ का मतलब फिफ्टीन पॉइंट फाइव, तो कर दीजिएगा तो क्या आएगा बोलिए, दस में से पाँच घटाएगा तो पाँच आएगा, यहाँ बच्चा सात, सात में से पाँच घटाएगा दो, इधर जीरो, टू पॉइंट फाइव आएगा। ठीक है, तो आप यदि पॉइंट में करना चाहते हैं तो टू पॉइंट फाइव लिख सकते हैं, और टू पॉइंट फाइव कर दीजिएगा यदि पॉइंट में तो और भी अच्छा हो जाएगा। ठीक है, इसको मतलब हुआ कि फिफ्टीन पॉइंट फाइव में से एटीन लेस करना है तो कितना बचेगा, माइनस में, माइनस में टू पॉइंट फाइव बचेगा। ठीक है, क्योंकि फिफ्टीन पॉइंट फाइव में से एटीन लेस करेंगे। अभी देखिए फिफ्टीन पॉइंट फाइव में से एटीन लेस कर दिए तो ये तो बड़ा था, ये छोटा था, ये प्लस था, ये माइनस था, इसलिए ये माइनस में आएगा। ठीक है ना, चलिए इतना आ गया, तो डी भी निकल गया और ए एन तो देखिए आपको दिया हुआ है लास्ट में माइनस फोर्टी सेवन और एन इजकल टू what. तो फार्मूला तो ए एन के लिए जानिए रहे हैं कि वो फार्मूला है, इंटीजर में भी बना सकते हैं, पॉइंट में भी बना सकते हो। पॉइंट में आपको आसान से बनेगा तो पॉइंट में सॉल्व कर दे रहे हैं। चलिए देखते हैं, A N minus A plus D by D हो गया। अब आगे देखिए क्या होता है, ए एन का वैल्यू कितना है, ए एन का value minus forty seven minus A का वैल्यू एटीन है तो एटीन लिख दिए, प्लस डी का वैल्यू, तो डी का वैल्यू देख लीजिए यहाँ पर है माइनस टू पॉइंट फाइव, तो नीचे भी लिखा जाएगा minus two point five, D का वैल्यू नीचे भी लिखना है तो नीचे भी लिखा गया। अब आगे सॉल्व करिए, इसको माइनस, दोनों माइनस में है तो दोनों को ऐड कर दीजिए, दोनों को ऐड करिए तो एट और सेवन क्या होगा, फिफ्टीन के फाइव, और फोर और वन फाइव और वन सिक्स माइनस हो गया, और प्लस और माइनस क्या होगा, माइनस टू पॉइंट फाइव हो गया, और नीचे माइनस में टू पॉइंट फाइव है। इसको जोड़ दीजिए तो सिक्सटी फाइव में टू और ऐड कर दीजिए तो minus sixty seven point five और नीचे माइनस में टू पॉइंट फाइव, माइनस से तो माइनस कैंसिल हो गया, सेम पॉइंट पर सेम पॉइंट है कैंसिल हो गया। इसका टेबल इसको पढ़ दीजिए कितना बार में आएगा, तो कितना बार में आएगा बोलिए, पच्चीस दूनी पचास हो जाएगा, और इसमें आ जाएगा सेवन, सो ट्वेंटी सेवन बार में इसका टेबल पढ़िएगा तो इसका में ट्वेंटी सेवन टर्म में आ जाएगा। यही इस सवाल का आंसर हो गया। ट्वेंटी फाइव से सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव में डिवाइड करिएगा तो ट्वेंटी सेवन बार में आएगा, तो यही ट्वेंटी सेवन इसका एन टर्म है। ठीक है, तो ये भी आपका आंसर हो गया कंप्लीट। चलिए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं, फाइव के बाद सिक्स क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। तो सिक्स क्वेश्चन बोलता है, देख लीजिए, क्या एपी, एक एपी दिया हुआ है eight eleven eight five two का एक पद माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी है और क्यों है, है कि नहीं, और नहीं है तो क्यों नहीं है, इसी को हमको आंसर निकालना है। मतलब इसी तरह से नंबर घटते जा रहा, घटते घटते इसमें माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी आएगा, हाँ या नहीं, यही बताना है रीजन के साथ। तो चलिए बताना है, मतलब एन निकालना है। तो पहले हम लोग देख लेते हैं, सिक्स क्वेश्चन के लिए बना रहे हैं। क्या लिखा हुआ है, एपी दिया हुआ है, तो एपी में इलेवन है, एट है, फाइव है, टू है, डैश डैश है, और इसी में यदि करेंगे तो क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि ऐसी बढ़ते जाते हैं तो माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी इसमें आएगा, आएगा कि या नहीं आएगा, ये आपसे क्वेश्चन करा जा रहा है। माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी आएगा कि नहीं आएगा इस एपी के अनुसार, यह हमको बताइए। तो इसका पता करने का एक ही तरीका है कि इसमें एन पता किया जाता है। यदि एन यदि आपका पूरा पूरा आ गया तो समझिए कि यह होगा, इस एपी में आएगा। और यदि एन का वैल्यू इंटीजर में नहीं आ करके फ्रैक्शनल फ्रैक्शन में आ गया तो समझिए कि नहीं होगा। तो चलिए एन निकाल करके चेक कर लेते हैं पहले, यही एक उपाय है। सबसे पहले तो क्या क्या है निकाल लीजिए। ए देख लीजिए, ए इलेवन है। डी निकालने के लिए क्या है कि सेकेंड में से फर्स्ट को कर दीजिए, तो एट में से इलेवन कम कर दीजिए तो माइनस थ्री हो जाएगा। और एन कहना चाह रहा है कि माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी आएगा कि नहीं, तो माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी लिख दिए। और एन जो है वही पता करना है, एन से ही पता चलेगा कि है कि नहीं। तो चलिए एन निकालने के लिए आपको हम बता चुके हैं कितना बार बन चुका, सबसे ज़्यादा यही एन ए निकालना है इस चैप्टर में, इसलिए इस फार्मूला का खूब हम यूज करेंगे। ठीक है, A N minus A plus D by D. ठीक है, और एक और बताए थे विधि, उसको भी चाहिएगा तो आप उससे भी बनाइए। एन का वैल्यू कितना है, minus one hundred fifty, minus A का वैल्यू कितना है, तो ए का वैल्यू देखिए इलेवन है, प्लस डी का वैल्यू कितना है तो माइनस थ्री है, तो माइनस थ्री लिख दिए। और फिर नीचे क्या है तो माइनस थ्री हो गया। माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी और माइनस इलेवन, पहले ही दोनों को solution कर लीजिए। तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, लेकिन माइनस से होगा तो कितना हो जाएगा वन और जीरो करेंगे one, five one six one, और प्लस माइनस क्या हो गया माइनस थ्री, और नीचे क्या है माइनस थ्री है। Minus one hundred sixty one और में से थ्री माइनस थ्री और कर दिए तो minus one hundred sixty four, नीचे माइनस थ्री, माइनस से माइनस कट गया। देखिए थ्री के टेबल में ही आपको कटेगा नहीं, थ्री के टेबल में ही कटेगा नहीं, तीन पचे पंद्रह हो जाएगा, सोलह एक बच गया, तीन चौका बारह हो गया, तेरह चौदह दो बटा तीन। देखिए इन फ्रैक्शन में आ गया, कंप्लीट इंटीजर नहीं आया। फिफ्टी जैसे पूरा कट जाता फिफ्टी फोर आता है या फिफ्टी फाइव आता है, लेकिन आपको क्या है बीच में नंबर ही है। वन हंड्रेड फिफ्टी जो है इस एपी के बीच में आएगा, कोई न दो गो नंबर के बीच में आएगा, मतलब यह इस नंबर में वन हंड्रेड फिफ्टी नहीं मिलेगा। इसलिए आप कह सकते हैं कि एन पूर्णांक में नहीं है, माने n is not in integer, so minus fifteen is not in AP. ठीक है, तो इसमें नहीं है इसलिए लिख सकते हैं नहीं है, मतलब यह उस एपी में नहीं आएगा। ठीक है, अब आइए सिक्स भी कंप्लीट हो गया, सेवन देख लीजिए। रीजन सिक्स का समझ में आएगा ना कि एन पूर्णांक में नहीं है, मतलब यह पूरा पूरा कंप्लीटली कटा हुआ नहीं है, इसीलिए हम इसको इसमें वन हंड्रेड फिफ्टी माइनस नहीं आएगा, माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी नहीं आने का रीजन। अब सेवन क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, क्या सेवन क्वेश्चन कह रहा है। सेवन क्वेश्चन कहता है कि उस एपी का इकतीसवां पद ज्ञात कीजिए जिसका ग्यारहवां पद थर्टी एट है और सोलहवां पद सेवेंटी थ्री है। ठीक है, इकतीसवां पद निकालना है। देख लीजिए क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। एक सेवन क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है कि हमको इकतीसवां पद चाहिए। ठीक है, जिसमें क्या कह रहा है, जिसका ग्यारहवां पद, ठीक है, जिसका ग्यारहवां पद, ग्यारहवां पद जो है अड़तीस है और सोलहवां जो पद है वह सेवेंटी थ्री है। ठीक है, तो इसका थर्टी वन पद कैसे निकलेगा देखिए, तो थर्टी वन पद निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा आप ही बताइए।
यदि हमको थर्टी वन पद निकालना हो तो क्या करना चाहिए? तो थर्टी वन का आंसर तब आएगा जब ए प्लस थर्टी डी होगा। थर्टी वन के लिए थर्टी डी, ये कम करके बोले किया जाता है फार्मूला में। तो थर्टी वन का मतलब है कि ए प्लस थर्टी डी, तो ए का वैल्यू चाहिए प्लस, यहाँ ए का वैल्यू बैठा देंगे, थर्टी के थर्टी लिख देंगे और किसका वैल्यू बैठा देंगे, डी का वैल्यू यहाँ बैठा देंगे और इसको मल्टीपल करके इसमें जोड़ देंगे, ऐड कर देंगे और जोड़ने के बाद वही मेरा इस सवाल का आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसका क्या हो जाएगा, आंसर होगा। लेकिन इसके लिए क्या चाहिए, ए चाहिए और डी चाहिए। जब तक आपके पास ए और डी नहीं रहेगा नहीं बनेगा। तो यह ए और डी आएगा कहाँ से, ठीक है, यह जो ए और डी है आएगा कहाँ से, तो यह ए और डी देखिए ये दोनों से मिलेगा और ऐसा भी बहुत क्वेश्चन में मिलना है। ठीक है, आप पहले भी एगो हम लोग इक्वेशन वाला बनाए थे जिसमें ए और डी निकाले थे, उसी तरह से देखिए ये भी सवाल बनने जा रहा है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं यहाँ से। हो गया, चलिए देखते हैं हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो A eleven is equal to thirty eight था, तो ए एलेवन का मतलब क्या हुआ, A plus ten D, A plus ten D thirty eight था। एक और ये हो गया मेरा पहला इक्वेशन, हो गया मेरा एगो काम। इक्वेशन निकालना था तो इक्वेशन निकल गया, क्योंकि दो गो इक्वेशन निकलेगा, दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर गए तो ए और डी निकलेगा। तो चलिए A plus ten D is equal to thirty eight हो गया, ये मेरा हो गया। अब आइए इसको से सेकेंड से क्या लिखल है, A sixteen is equal to seventy three. A sixteen का क्या वैल्यू है, ए सिक्सटीन का क्या फॉर्मूला होगा, ए प्लस फिफ्टीन डी, इधर कितना हुआ सेवेंटी थ्री, यह हो गया सेकेंड इक्वेशन। और इसी के नीचे फर्स्ट इक्वेशन लिख दीजिए, A plus ten D is equal to seven thirty eight हो गया। ठीक है, देख रहे हैं कैसे किए, यह पहले भी बना चुके हैं क्वेश्चन में, एक क्वेश्चन में इसको हम लोग सॉल्व कर चुके हैं ऐसा, यह दूसर का बार इस चैप्टर में ऐसा कर रहे हैं और अभी तो बहुत बार मिलेगा। चलिए, तो यह तो मेरा सेकंड इक्वेशन आया और ये फर्स्ट इक्वेशन ऊपर से उतार दिए, A plus ten D equal to thirty eight. अब इसको सॉल्व कर दीजिए, ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, ये भी प्लस है माइनस होगा, ये भी प्लस है तो माइनस होगा, ये कट गया। फिफ्टीन में से टेन कर देंगे तो फाइव डी आएगा, फिफ्टीन में से टेन करेंगे तो फाइव डी आएगा, और सेवेंटी थ्री में से थर्टी एट लेस कर देंगे तो देखिए कितना आएगा, बोलिए।
कितना आएगा बोलिए? तो थर्टी एक लेंगे कैरी करेंगे थर्टीन, थर्टीन में से एट करेंगे तो फाइव बचेगा, सिक्स में से थ्री करेंगे तो थ्री बचेगा, ठीक है, थर्टी फाइव हो गया। इसलिए जब डी इजकल टू करेंगे तो थर्टी फाइव बाई फाइव होगा, और फाइव से थर्टी फाइव सेवन बार में कट जाएगा। तो देखिए आपका एगो डी आ गया। उसके बाद क्या लिखाता है, Hindi में लिख दीजिए समीकरण फर्स्ट में डी का मान रखने पर, अंग्रेजी में लिख सकते हैं putting the value of D in equation first, ठीक है। तो फर्स्ट में रखना है तो फर्स्ट है कहाँ, तो फर्स्ट देख लीजिए A plus ten D plus thirty eight है, इसको लिख देना है A plus ten D equal to thirty eight. A का तो वैल्यू फाइंड करना है तो ए हो गया टेन के टेन हो गया, और डी का वैल्यू सेवन हो गया, इधर थर्टी एट हो गया। फिर ए कर देंगे और दस सते क्या हो जाएगा, सत्तर हो गया, इधर थर्टी एट हो गया। जब ए इजकल टू करिएगा तो थर्टी एट हो गया, ये प्लस है, प्लस में सेवेंटी है, जब इधर से इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा सेवेंटी। तो कितना बचेगा बोलिए, माइनस थर्टी टू बचेगा। तो देखिए ए का वैल्यू निकल गया। ए और डी जब वैल्यू निकल गया तो अब मेरा सवाल का आंसर बन सकता है, क्योंकि डी का भी वैल्यू देखिए पता हो गया है सेवन है, डी का भी वैल्यू पता हो चुका है सेवन है, और ए का भी वैल्यू पता हो चुका है कि माइनस थर्टी टू है। तो मेरा इसको सवाल में क्वेश्चन है कि थर्टी वन टर्म कितना होगा, थर्टी वन टर्म का आंसर चाहिए। तो थर्टी वन टर्म के लिए बताए थे A plus thirty D, A का वैल्यू और डी का वैल्यू चाहिए जो हम लोग खोज चुके हैं, निकाल लिए हैं। क्या निकाले हैं ए का वैल्यू, ए का वैल्यू देख लीजिए माइनस थर्टी टू है और डी का वैल्यू सेवन, यही बैठा रहा है। ए का वैल्यू माइनस थर्टी टू और डी का value seven, minus thirty two हो गया और सत्रह इक्कीस दो सौ दस इधर हो गया। दो सौ दस में से बत्तीस कम कर दीजिए, क्या आएगा बोलिए, दो सौ दस में से बत्तीस कम कर देंगे तो क्या आएगा, तो वन हंड्रेड सेवेंटी एट आएगा। यही सवाल का आंसर हो गया। देखें, लेकिन यह कब निकल पाया, जब ए और डी का वैल्यू हम लोग पता कर लिए तब। यदि ए और डी का वैल्यू पता नहीं रहता तो यह सवाल नहीं बनता, इसलिए पहले ए और डी पता किए दोनों के हेल्प से। इसलिए क्वेश्चन में ऐसा भी बहुत बार मिलेगा, ऐसा मत समझिए कि यहीं पर हो गया, ऐसा भी बहुत बार मिलेगा। चलिए एट क्वेश्चन पर भी हम लोग फोकस करते हैं। एट क्वेश्चन क्या कहता है, एट क्वेश्चन कहता है कि एक एपी में पचास पद है, देखिए एन बता दिया कि एन फिफ्टी है, जिसका तीसरा पद बारह है और अंतिम पद, अंतिम पद मतलब पचासवां पद, फिफ्टी पद एक सौ सोलह है, तो इसका उनतीसवां पद निकालना है, मतलब इसको भी सेवने की तरह बनाना है। जैसे इसका ट्वेंटी नाइन पद पता करना था, इसमें थर्टी वन पद करना है। उसी तरह से इसमें ग्यारहवां पद दिया हुआ था तो इसमें तीसरा पद दिया हुआ, इसमें सोलहवां पद दिया हुआ था तो इसमें अंतिम पद मतलब पचासवां पद दिया हुआ है। तो यह सेम बनेगा एट के सेवन की तरह, लेकिन यदि आप चाहते हैं तो इसको अपनों से बना के ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए, तो कह रहा है कि इस एपी में पचासवां पद है, एन बराबर पचास है, जिसका तीसरा पद ए थ्री कितना दिया हुआ है, तीसरा पद बारह है, तीसरा पद कितना है, बारह है, और अंतिमवा पद, अंतिम मतलब पचासवां पद, पचास वो है इसलिए अंतिम पद क्या है, कितना है, एक सौ छः है, तो उसका उनतीसवां पद ए ट्वेंटी नाइन कितना होगा ये बताइए। सवाल समझ में आ रहा है, ऐसा कहना चाह रहा आपसे। तो चलिए कुछ भी कह रहा है, कैसे सॉल्व होगा देखिए। तो इस सॉल्व होगा बता चुके हैं कि सेवन की तरह, तब यहाँ से आप स्टार्ट करते हैं कि A three is equal to twelve, तो ए थ्री का क्या फार्मूला होगा, A plus two D is equal to twelve. ये कौन इक्वेशन हो गया, फर्स्ट इक्वेशन हो गया। फिर आइए दूसरा का लाइन, ये तो अब ए फिफ्टी से आइए, ए फिफ्टी is equal to का होगा वन हंड्रेड सिक्स। ए फिफ्टी मतलब क्या है, A plus forty nine D one hundred six, ये कौन हो जाएगा, सेकेंड क्वेश्चन हो जाएगा। और इसके नीचे आइए पहला A plus two D is equal to twelve, यह हो गया पहला। अब इसको सॉल्व करिए, साइन चेंज कर दीजिए, ये माइनस हो गया, माइनस हो गया, माइनस हो गया, ठीक है। फोर्टी नाइन में टू कम कर देंगे तो फोर्टी सेवन डी हो जाएगा। वन हंड्रेड सिक्स में ट्वेल्व करेंगे तो फोर में से या सिक्स में से टू कम कर देंगे तो फोर हो जाएगा, और टेन में से वन कर देंगे तो नाइन होगा, ठीक है। इसलिए जब डी इजकल टू करेंगे तो ninety four by forty seven होगा। इससे देखिए यह टू बार में कट जाएगा, टू आ गया डी का वैल्यू, देख लिए। अब उसके बाद क्या लिखा था है, उसके बाद जानते हैं कि लिखा था कि समीकरण फर्स्ट में डी का मान रखने पर, डी का मान रखने पर, चलिए डी का मान रख देते हैं, तब क्या आता है रिजल्ट उसको देख लीजिए।
तो समीकरण फर्स्ट है क्या, तो समीकरण फर्स्ट देख लीजिए, ऊपर में लिखा हुआ है A plus two D equal to twelve. तो ए का वैल्यू कितना है, ए का वैल्यू आपको तो पते करना है, टू के टू हो गया। डी का वैल्यू कितना है, तो डी का वैल्यू देख लीजिए अभी टू निकाले हैं, और इधर कितना है ट्वेल्व है। तो ए और टू को टू से करेंगे मल्टीप्लाई तो फोर हो जाएगा, इधर ट्वेल्व आ गया। जब ए इक्वल टू करेगा तो ट्वेल्व हो गया, और प्लस फोर है, इन्हें जाके माइनस फोर हो जाएगा, तो कितना बचेगा, एट बचेगा। तो ए आपको निकल गया, ए भी निकल गया और डी भी निकल गया। ए का वैल्यू एट निकला, ए का वैल्यू आपको एट निकला और डी का वैल्यू टू निकला। इसी के हेल्प से आपको यहाँ पर क्या पूछना चाह रहा है आपसे, देखिए क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि उनतीसवां पद निकालिए। तो ए ट्वेंटी नाइन का क्या फॉर्मूला होगा, A plus twenty eight D, A plus twenty eight D. A का वैल्यू कितना होगा, ए का वैल्यू देख लीजिए, अभी तुरंत निकालें कि एट होता है तो एट हो गया, प्लस ट्वेंटी एट और डी का वैल्यू कितना है, टू है, तो टू लिख दिए। तो एट का तो एट हो गया और इसको टू से कर दीजिए, आठ दूनी सोलह, फिफ्टी सिक्स हो गया। और फिफ्टी सिक्स में एट जोड़ दीजिए तो सिक्सटी फोर आएगा। कितना आएगा, सिक्सटी फोर। यही सवाल का आंसर हो गया। देख लिए कितना आसान था। अब आइए इसी का क्वेश्चन नंबर है ना, अब हम लोग क्वेश्चन नंबर यह कंप्लीट हो गया। अब उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर क्या कहता है, नाइन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन भी देख लीजिए। नाइन कहता है कि यदि किसी एपी के तीसरे और नौवें पद क्रमशः फोर और माइनस एट है तो उसका कौन सा पद शून्य होगा, मतलब एन पता करना है। लेकिन पहले ए और डी पता करना होगा। जैसे अभी सेवन और एट बनाए हैं उसी तरह से नाइन भी बनेगा। तो चलिए हम लोग नाइन को भी सॉल्व करते हैं इसी के तरह से, लेकिन क्वेश्चन में जो दिया है उसको लिख दे रहे हैं आपको। कहता है नाइन क्वेश्चन, किसी एपी के तीसरा तीसरा पद दिया हुआ है कितना, फोर दिया हुआ है, और क्या दिया हुआ है, नौवें पद कितना, माइनस एट है। तो कौन सा पद शून्य होगा, कह रहा कि कौन ऐसा पद है जो जीरो पर आएगा, मतलब एन बताना है।
ठीक है, कौन सा ऐसा पद है एक केवा नंबर पर कि उसका अंतिम पद एगो जीरो भी मिलेगा, कौन नंबर है? तो ये तो अभी बाद का बात है, पहले तो ये दोनों से पहले ए और डी पता करिए सेवन और एट की तरह। तो चलिए फिर उसी बनाते हैं, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ए थ्री के लिए क्या फार्मूला, ए थ्री के लिए क्या लिखा हुआ है, फोर लिखा हुआ है। ए थ्री का फार्मूला क्या होगा, A plus two D I equal to four हो गया। यह मेरा पहला इक्वेशन हो गया। फिर आइए दूसरा इक्वेशन, क्या दूसरा इक्वेशन है, A nine, A nine equal to क्या है, माइनस एट। ए नाइन का क्या फार्मूला होगा, ए प्लस एट डी, कितना है, माइनस एट है। यह मेरा सेकेंड हो गया इक्वेशन। ठीक है, अब इसी के नीचे पहला लिख दीजिए, A plus two D equal to four हो गया। अब देखिए क्या है, माइनस है, माइनस है, माइनस है, काट दीजिए। एट में से टू लेस किए हैं तो टू लेस करिएगा तो सिक्स डी आएगा, और माइनस एट और माइनस फोर माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। इसलिए जब डी इक्वल टू करिएगा तो माइनस ट्वेल्व बाई सिक्स हो जाएगा, सिक्स से ट्वेल्व कट जाएगा माइनस टू बार में। अब क्या करेंगे, देखिए डी का वैल्यू निकल चुका है, अब ए का वैल्यू निकालना होगा। क्या लिखा जाता है उसके लिए, समीकरण फर्स्ट में डी का मान रखने पर, डी का मान रखना है तो डी का मान रखिएगा तो क्या आएगा, तो देख लीजिए समीकरण फर्स्ट है क्या, A plus two D equal to four, तो A plus two D equal to four. ठीक है, तो ए का वैल्यू तो फाइंड करना है, टू के टू हो गया, और डी का वैल्यू कितना है, माइनस टू है, इधर फोर। ए प्लस और माइनस क्या होगा, माइनस होगा, टू को टू से करेंगे तो फोर हो जाएगा, इधर फोर। जब ए इक्वल टू करेंगे तो फोर तो है ही है, ये माइनस से इधर भेज देंगे तो प्लस फोर हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें एट हो गया है ना। तो ए का भी वैल्यू देखिए आपको निकल गया और उसका भी निकल गया। तो आपको वैल्यू किसका निकालना है बोलिए, वैल्यू किसका आपको पता करना है। तो कह रहा है कौन सा पद जो है जीरो होगा, इसमें क्या इसी पद के अनुसार यदि ए पी जाएगा तो उसमें कोई एगो पद है जो जीरो भी मिलेगा, तो इसके अनुसार हम लोग देखते हैं। तो आपके देखिए यहाँ पर आपको दो चीज़ निकल गया, ए इक्वल टू आपको एट निकला, डी इक्वल टू आपको माइनस टू निकला। और एन कहना चाह रहा है कि इसमें क्या कोई एक ऐसा टर्म है जो जीरो भी होगा, तो हम लोग चेक करके देखते हैं कि आएगा कि नहीं। इसके लिए एन निकालना पड़ेगा। एन के लिए आपको बता चुके हैं कितना बार formula, A N minus A plus D by D. A N का वैल्यू है देखिए जीरो माइनस ए का वैल्यू है एट, ए का वैल्यू कितना लेना है एट, प्लस डी का वैल्यू कितना है माइनस टू और नीचे है माइनस टू। तो जीरो में माइनस एट लेस करेंगे तो माइनस एट हो जाएगा, प्लस और माइनस क्या होगा माइनस होगा टू और नीचे है माइनस टू, तो माइनस एट और माइनस टू माइनस टेन और minus two, minus minus cancel होगा, टू से टेन करेंगे फाइव, तो ये फाइव टर्म है। तो मतलब हाँ इस एपी में पाँचवा टर्म पर आपको मिलेगा जीरो। केवा टर्म पर मिलेगा? पाँचवा टर्म पर। तो यही है आंसर इस सवाल का कि जीरो तो आएगा लेकिन केवा टर्म पर मिलेगा? पाँचवा टर्म पर, फिफ्थ टर्म पर मिलेगा। तो चलिए आपका नौवां क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हो गया। अब आइए दसवां क्वेश्चन क्या कहता है। तो दसवां क्वेश्चन कहता है कि किसी एपी का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से सात अधिक है तो उसका सार्व अंतर ज्ञात किया। सार्व अंतर माने कॉमन डिफरेंस। चलिए तो क्या है देख लेते हैं सवाल केवा दसवां क्वेश्चन है। तो दसवां देखिए क्या है से, किसी एपी का सत्रहवां पद, किसी एपी का सत्रहवां पद बुक के अनुसार हो रहा, किसी एपी का सत्रहवां पद जो है उसके दसवें पद से, उस एपी का जो दसवां नंबर पर जो पद है उससे सात अधिक है तो प्लस सात कर दिए। ये देखिए यह चीज़ हम को किताब के क्वेश्चन में जो कहा है उससे लिखे हैं, फिर एक बार पढ़ दे रहे हैं। देखिए कहीं लिख रहा है किसी एपी का, बुक में देखिए क्वेश्चन पढ़िए मिलाइए, किसी एपी का सत्रहवां पास मतलब seven term, seventeen term, seventeen term लिख दिए, उसके दसवें टर्म से, तो उसका दसवें टर्म से सात अधिक है तो सेवन अधिक मतलब प्लस कर दिए, प्लस करने का मतलब अधिक हो गया। अब देखिए सेवेंटीन टर्म का मतलब क्या हुआ, ए प्लस सिक्सटीन डी, यानी फार्मूला होगा। सत्रह पद का मतलब क्या हुआ ए प्लस सेवेंटीन डी। अब ए टेन का मतलब क्या हुआ ए प्लस नाइन डी और प्लस क्या है सेवन। अब क्या करिए ये दोनों को इधर ले आनिए, ए प्लस सिक्सटीन डी लिख दिए, ये प्लस है इधर आके माइनस हो गया, ये भी प्लस है इधर आके माइनस हो गया, और इधर क्या बचा सेवन बचा। ये देखिए प्लस में है माइनस में कट गया, और सेवन सिक्सटीन में से नाइन कम कर दीजिए कितना बचेगा, तो सिक्सटीन में से नाइन कम कर दीजिएगा तो सेवन डी बचेगा, और इधर क्या बचा डी सेवन बचा।
तो जब डी इक्वल टू करिएगा तो सेवन बाई सेवन होगा, सेवन से सेवन काट दीजिए वन बार में, तो ये कॉमन डिफरेंस यही पूछ रहा था, आंसर हो गया वन। ठीक है, देख लिए। अब क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं क्या कहता है। देखिए कहता है A P three fifteen twenty seven thirty nine का कौन सा पद उसके चौवनवें पद से, फिफ्टी फोरवें पद से वन हंड्रेड थर्टी टू अधिक होगा। क्या कहना चाह रहा है, सवाल समझिए फिर से। कह रहा है कि, कि क्वेश्चन नंबर इलेवन है, कह रहा है क्वेश्चन, ध्यान से देख लीजिए बुक में, कि एपी का, एपी दिया हुआ है, क्या एपी में है, तो आप एपी में तो देख रहे होंगे क्या दिया हुआ होगा से। तो चलिए उस एपी का, इस एपी का वैल्यू दिया हुआ है three fifteen twenty seven thirty nine dash dash, तो इस तरह से एपी गया हुआ है। और इस एपी में कहता है कि कौन सा ऐसा पद है, इसी एपी में कौन सा ऐसा पद है जो इसी में फिफ्टी फोर्थ टर्म पर जो नंबर आएगा, इस तरह से गया है, जैसे फर्स्ट है, सेकेंड है, थर्ड है, फोर्थ है, इसी करते करते फिफ्टी फोर पर जो नंबर होगा उस नंबर में वन हंड्रेड थर्टी टू यदि ऐड कर देंगे तो यहाँ पर आगे वाला नंबर मिल जाएगा। ठीक है, इसके आगे जो नंबर होगा वह नंबर, तो यह नंबर है कौन, यही आपसे पता करने के लिए कह रहा है कि 54 टर्म में यदि 132 ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे, तो जोड़ने के बाद जो नंबर आएगा वो देखिएगा कि कुछ आगे वाला नंबर से मैच कर रहा है, तो वह कितना नंबर पर होगा, कौन पोजीशन पर होगा, उसका नंबर का स्थान क्या होगा, यह आपसे पूछना चाह रहा है। तो देखिए क्या करना है। ठीक है, तो देखिए इसको बनाने का दो गो तरीका है, एक शॉर्ट है और एक लॉन्ग है। तो पहले तो जो सिंपल है, जो प्रोसेस है सिंपल जैसे किताबी है उसके अनुसार आपको बना के दिखा रहे हैं। तो देखिए क्या रहा है कि कौन सा पद, मतलब ये जो टर्म है ये यहाँ का पद, वह कौन सा पद है, तो एन हो गया, इसका एन क्लियर नहीं है केवा नंबर पर ही है। और कह रहा कि 54 पद से ए 54 पद में 132 जोड़ने के बाद यह पद मिलेगा। यहाँ पर केवा नंबर पर ये पद ही पता नहीं है, लेकिन 100 माने 54 जो टर्म पर जो नंबर है उस टर्म पर 132 जोड़ने के बाद यहाँ वाला नंबर मिलेगा, यह क्वेश्चन कह रहा है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि कैसे होगा से क्वेश्चन के अनुसार आगे बढ़िए। तो ए एन के लिए क्या फार्मूला होगा, A plus A plus N minus one D होगा। और ए फिफ्टी फोर के लिए क्या होगा, A plus fifty three D होगा। और प्लस क्या लिखा हुआ है, वन हंड्रेड थर्टी टू हो गया। इधर का ए से ए कैंसिल हो जाएगा, दोनों साइड में है सेम साइन में, तो एन माइनस वन तो रहेगा क्योंकि एन तो पते नहीं है कि केवा टर्म पर है ये। और डी का क्या है, डी देखिए डिफरेंस निकाल दीजिए, तो डी निकालिएगा तो क्या निकालेगा कि फिफ्टीन में से थ्री लेस कर दीजिएगा तो ट्वेल्व डी आ जाएगा, तो यहाँ पर आपको ट्वेल्व लिखा जाएगा। और फिफ्टी थ्री और डी का वैल्यू क्या अभी निकाले हैं, ट्वेल्व, ट्वेल्व लिख दिए, और plus one hundred thirty two हो गया। ट्वेल्व को एन से करेंगे ट्वेल्व एन होगा, ट्वेल्व को वन से करेंगे ट्वेल्व हो जाएगा। फिफ्टी थ्री को ट्वेल्व से मल्टीपल करिए सिक्स होगा, बारह छः बारह छत्तीस के छः हो गया, और बारह पच्चीस साठ और तीन तीस, तो सिक्स हंड्रेड थर्टी सिक्स आएगा, plus one hundred thirty two हो गया। ठीक है, अब इसके आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्या आता है देखिए, ट्वेल्व एन तो रह गया और ये दोनों के ऐड कर दिए, सिक्स और टू एट हो गया, थ्री और थ्री सिक्स हो गया, सिक्स और वन सेवन हो गया, और यह देखिए माइनस में ट्वेल्व है जो इधर लिख रहे हैं तो क्या हो जाएगा, प्लस में ट्वेल्व हो जाएगा। ट्वेल्व एन तो हो गया, और ये दोनों को जोड़ दीजिए, एट और टू जोड़ दीजिएगा तो टेन, सिक्स और वन सेवन और एक एट, सेवन के सेवन। इसलिए जब एन इजकल टू करिएगा तो सेवन एट जीरो बाई का हो जाएगा ट्वेल्व, नीचे बाई में चला जाएगा। और जब ट्वेल्व से काटिएगा तो कितना बार में कट जाएगा ये, सिक्सटी फाइव बार में कट जाएगा। तो वह जो नंबर था जिसमें फिफ्टी फोर टर्म पर, ठीक है, जो फिफ्टी फोर टर्म पर वन हंड्रेड थर्टी टू जब जोड़ेंगे तो वह जो आएगा वह आता कितना, सिक्सटी फाइव टर्म पर जो नंबर आएगा उसके इक्वल आ जाता है। ठीक है, तो यह सिक्सटी फाइव टर्म पर है, तो यही सवाल का आंसर हुआ। देखिए कितना आसान था।
लेकिन इससे भी आसान ये है, इसी सवाल को यदि बनाना होगा तो आपको एक और मेथड से बता दे रहे हैं, आप इसको इस तरह से भी सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपको देखिए एनवा टर्म पूछना है कि केवा है, तो देखिए उसमें कहा है कि 54 टर्म, 54 टर्म है। देखिए क्वेश्चन में लिखा हुआ है 54 टर्म, तो 54 लिख दिए। उससे कितना अधिक है तो 142 है, और डी का वैल्यू कितना निकाले हैं, 12 है, ठीक है। यह 54 टर्म है, ठीक है। अब प्लस इसमें कितना ऐड करने के लिए करा था 132, और उसमें कितना से हम डिवाइड कर दिए, डी से कॉमन डिफरेंस से डिवाइड कर दिए, सार्वंतर से। तो इससे इसको काट दीजिए, बारह कम बारह हो गया, बारह कम बारह हो गया, तो 54 हो गया और प्लस 11 हो गया, तो फोर और वन फाइव हो गया, और फाइव और वन सिक्स, फिफ्टी सिक्स हो गया। देखिए कितना आसान है। तो यह सेकेंड मेथड हुआ शॉर्ट में बना देने का, ठीक है। दोनों सही है, यह पूरा प्रोसेस से लिया गया है, इसको शॉर्ट में किया गया है उसी मेथड का यूज करते हुए, ठीक है। तो चलिए आपको ten question eleven question complete हो गया। अब आइए ट्वेल्व क्वेश्चन के बारे में। ट्वेल्व क्वेश्चन क्या कहता है, बुक में देखिए। अब कहता है ट्वेल्व, दो समांतर श्रेणियों का सार्व अंतर समान है। दोनों का ए जो कॉमन डिफरेंस है, कह रहा है दो तरह के एपी है। एपी कितना तरह का है, दो तरह का है, और दोनों तरह का जो एपी है, टू टाइप का एपी है, माने दो तरह का एपी का है, और दोनों का सार्वंतर कॉमन डिफरेंस दोनों में कह रहा है कि समान है, इक्वल है। यदि उसके सौवें पदों का अंतर सौ है, उसका सौवां जो नंबर पर जो पद होगा दोनों का, पहला एपी और दूसरा एपी, उसका डिफरेंस जो है हंड्रेड है, तो उसी का यदि एक हजारवें पदों का अंतर क्या होगा, यदि उसका एक हजारवां पद में दोनों में लेस करेंगे, माइनस करेंगे, अंतर निकालेंगे तो कितना आएगा, यही आपसे पूछना चाह रहा है। चलिए देखते हैं। तो चलिए बारहवां क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। कह रहा है कि दो तरह का एपी है, ठीक है, एपी एक तरह का नहीं है, दो तरह का एपी है, ठीक है, और दोनों का कॉमन डिफरेंस जो है सेम है, लेकिन आपको नहीं बताया है, ठीक है। दो तरह का एपी है, एगो एपी है ये अलग तरह का, एगो एपी भी है, एक और इसमें एपी है, वैल्यू क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ, वो भी अलग तरह का एपी है, लेकिन दोनों का जब कॉमन डिफरेंस निकालेंगे तो दोनों में सेम मिलेगा। कॉमन डिफरेंस निकालेंगे तो दोनों में क्या मिलेगा, सेम मिलेगा। सेम का मतलब है कि कॉमन डिफरेंस इसमें भी यदि टू का डिफरेंस होगा तो ये भी टू होगा, यदि इसमें फाइव का डिफरेंस होगा तो एकरों में फाइव का डिफरेंस होगा, लेकिन स्टार्टिंग नंबर दोनों का सेम नहीं है, लास्ट नंबर भी दोनों का सेम नहीं है। तो यदि इसका यदि हंड्रेड टर्म पर यदि कोई नंबर होगा हंड्रेड टर्म के पास, और इसका भी हंड्रेड टर्म के पास कोई एपी होगा, तो दोनों का डिफरेंस जो है कह रहा है कि हंड्रेड आएगा। और इसी एपी को और आगे बढ़ते जाएंगे तो इसका एक वन थाउजेंड जो है इसका एक हज़ारवें पद पर और इसका भी एक हज़ारवें पद पर क्या अंतर होगा, यही दोनों का डिफरेंस पूछ रहा है, यह क्वेश्चन कहना चाह रहा है। तो आइए देखते हैं। तो इस एपी का भी हंड्रेड टर्म और दूसरा जो एपी है इसका एपी में ए डैश कर दे रहे हैं, इसका भी हंड्रेड टर्म का डिफरेंस, डिफरेंस मतलब अंतर, दोनों का क्वेश्चन में कह रहा है। एक पहला एपी का ये सौवां पद हो गया, दूसरा एपी का भी सौवां पद हो गया, और दोनों पद का डिफरेंस क्वेश्चन में कह रहा है कि सौ है। कितना कह रहा है क्वेश्चन में? सौ है, तो सौ लिख दिए। यह क्वेश्चन के अनुसार हुआ है। तो सौ पद का फॉर्मूला क्या होगा? A plus ninety nine D हो जाएगा। और इसका भी फॉर्मूला क्या होगा? ए प्लस नाइन्टी नाइन डी होगा। लेकिन इसका फर्स्ट टर्म और इसका फर्स्ट टर्म दोनों के फर्स्ट टर्म में डिफरेंस है, इसलिए डिफरेंस के लिए ए डैश कर देते हैं। लेकिन कॉमन डिफरेंस दोनों का सेम है, इसलिए डी डैश नहीं करेंगे, डी सेम रहेगा, क्योंकि क्वेश्चन में कह दिया कि कौन दोनों का कॉमन डिफरेंस सेम है और सेम है इसलिए नहीं होगा, डी का डी रहेगा। और इधर इक्वल क्या होगा? हंड्रेड होगा। अब आइए A plus ninety nine D हो गया, माइनस ए डैश का क्या हो गया? ए डैश हो गया, माइनस और प्लस क्या होगा? माइनस होगा नाइन्टी नाइन डी, और इधर क्या है? हंड्रेड है। अब क्या लग रहा है देखिए, नाइन्टी नाइन डी प्लस में है, minus ninety nine D minus में है, तो प्लस माइनस कैंसिल हो गया। इस तरह से इधर ए बचा और माइनस ए डैश हुआ, दोनों पदों का डिफरेंस भी कितना आया? हंड्रेड आया। इसको फर्स्ट इक्वेशन मान के हम लोग छोड़ देते हैं। फिर आइए आपसे क्वेश्चन में पूछना चाह रहा है क्वेश्चन कि इन लोग का जो पद है उस पद का वन थाउजेंड जो पद होगा उसका डिफरेंस कितना होगा, यह हमको बताइए। इसका इक्वल टू वाट है, इसका आंसर आपसे जानना चाह रहा है कि पहला एपी का एक हज़ारवां पद, दूसरा एपी का भी एक हज़ारवां पद, और दोनों एक हज़ारवां पद का अंतर कितना होगा। तो आइए, तो एक हज़ार पद के लिए क्या होगा? A plus nine hundred ninety nine D minus, ठीक है, और ये एक हज़ार पद के लिए क्या होगा? तो A dash plus nine hundred ninety nine D, ठीक है। इसका फर्स्ट टर्म इसका फर्स्ट टर्म में डिफरेंस होता है इसलिए डैश दिए हैं, और कॉमन डिफरेंस तो दोनों में सेम है इसलिए इसमें डिफरेंस नहीं दिए हैं। तो A plus nine hundred ninety nine D minus A dash और प्लस और माइनस क्या होगा? माइनस होगा nine hundred ninety nine D. अभी देखिए प्लस में माइनस में है, ये प्लस में है, कट गया, और क्या बचा आपके पास? तो ए माइनस ए डैश।
क्या बचा आपसे? ए माइनस ए डैश। तो ए माइनस ए डैश का वैल्यू देख लीजिए, ऊपर दिया हुआ है। ए माइनस ए डैश का वैल्यू कितना होता है? हंड्रेड होता है। कितना होता है? हंड्रेड होता है। इसलिए इस, इसका ए डै, ए माइनस ए डैश का वैल्यू कितना लिख देंगे? तो ए माइनस ए डैश का वैल्यू कितना होगा? हंड्रेड होगा। मतलब इसका भी आंसर वही होगा कि इसका एक परथ मतलब जो फर्स्ट ए पी है उसका एक हज़ारवां पद और दूसरा जो ए पी है उसका भी एक हज़ारवां पद का डिफरेंस कितना आएगा? सौ आएगा। देखिए कितना आसान था, हो गया आंसर। तो चलिए आपका बारह क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब आइए तेरह क्वेश्चन में। तेरह क्वेश्चन क्या कहता है से ध्यान से देखिए। तेरह क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन देख लीजिए एक बार, कि तीन अंकों वाली कितनी संख्याएं सात से विभाज्य है। कह रहा है कि तीन अंकों वाली कितनी संख्याएं सात से विभाज्य है, माने सात के पहाड़ा में आने वाला, सात के टेबल में, सेवन के टेबल में आने वाला के गो नंबर है, ठीक है, थ्री डिजिट में। तो हम लोग जानते हैं कि थ्री डिजिट जो है हंड्रेड से चालू होता है और कहाँ पर ख़त्म हो जाता है? नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन पर ख़त्म हो जाता है। यह सब थ्री डिजिट है। ये सब थ्री डिजिट का क्या है? तीन अंकों वाली सबसे छोटी संख्या है और तीन अंकों वाली यह सबसे बड़ी संख्या है। और इसी के बीच का आपको नंबर देखना है जो क्या कह रहा है क्वेश्चन में, सात से विभाज्य वाला, सेवन से विभाजित होने वाला। तो आप बोलिए कौन आएगा? वन हंड्रेड आता है सेवन में? नहीं आता है। One hundred two, one hundred one नहीं आता है। वन हंड्रेड टू देख लीजिए, वन हंड्रेड टू देखते हैं सेवन से आता है कि नहीं, सात एकम सात या तीन बजे सात से नहीं कटेगा, टू थ्री फोर तक नहीं जाएगा, फाइव आपको देखिए आ जाएगा सेवन से। यदि सेवन से कटिएगा तो कट जाएगा, सात एकम सात, तीन सात पच्चीस पैंतीस, पंद्रह बार में। तो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? वन हंड्रेड फाइव से। वन हंड्रेड से चलना है, नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन तक चलना है और उसमें यह देखना है कि कौन संख्या है जो सात से होगा। तो इसमें देखिए कि वन हंड्रेड में खोजे तो वन हंड्रेड फाइव से स्टार्ट हो रहा है और उसके बाद क्या होगा, फिर इसमें सेवन जोड़िए तो वन हंड्रेड ट्वेल्व आएगा और इसी तरह से जाएंगे। अब इसमें इसके नियरेस्ट में कौन अगल बगल नंबर है जो सेवन हंड्रेड से सेवन के टेबल में आता है। तो इसको चेक करने के लिए एक ही उपाय है कि आप इसको 999 को सेवन से डिवाइड करिए, देखिए कौन आता है। तो कितना बार में जाएगा, सात एकम सात हो गया, कितना बचेगा दो, सात चौक अट्ठाईस हो गया, कितना बच गया एक, नौ में से आठ गया तो एक बचेगा, दो एक जीरो हो गया। अब नौ के नौ हो गया, कितना बार में जाएगा सात, सात दूनी के चौदह होगा, कितना बच गया पाँच हो गया। तो यह जो पाँच आपको आया, फाइव जो रिमाइंडर, यह फाइव इसमें नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में कम कर दीजिए तो क्या आएगा नाइन हंड्रेड फाइव कम कर दीजिए तो नाइन्टी फोर आएगा। क्या किए हैं नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में ये जो रिमाइंडर बचा है शेषफल फाइव, वो फाइव को कम कर दिए नाइन हंड्रेड नाइन्टी फोर आया। तो यही नाइन हंड्रेड नाइन्टी फोर आपका लास्ट टर्म हुआ जो सेवन के टेबल में आ जाएगा। अब कह रहा है कि ऐसा ऐसा लेकर के one hundred five, one hundred twelve इस तरह से लेते जाएंगे तो नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में के गो संख्या कितना नंबर है जो सेवन के टेबल में आता है। मतलब आपको इसमें क्या मिला, ए इजकल टू तो जान रहे हैं कि वन हंड्रेड फाइव दिखा रहा है, डी इजकल टू क्या होता है तो इसमें से इसको लेस कर दीजिए तो वन हंड्रेड टू में से वन हंड्रेड फाइव कर दें, कर देंगे वन हंड्रेड ट्वेल्व में से तो सेवन आएगा। और नहीं भी लिखिएगा तो direct D equal to seven लिख दीजिएगा क्योंकि सेवन से विभाजित है, मतलब सेवन का ही डिफरेंस रहेगा। यदि फोर से डिवाइड होता तो डी इजकल टू फोर कर देते, फाइव से डिविजिबल पूछता कि फाइव से विभाज्य है तो फाइव लिख देते डी इजकल टू। तो आप इतना नहीं भी बना करके डायरेक्ट भी आप डी इजकल टू फाइव लिख सकते हैं। तो आपसे पूछ रहा है कि के गो नंबर है जो सेवन से डिवाइड है, तो एन पूछ रहा है। और एन के लिए हम बहुत बार बता चुके हैं ऊपर में कि एन निकालने के लिए यही फार्मूला है, A N minus A plus D by D. A N का वैल्यू देख लीजिए, ए एन मतलब लास्ट टर्म, ए एन मतलब क्या लास्ट टर्म, तो कितना है nine hundred ninety four minus A का वैल्यू क्या है फर्स्ट टर्म, कितना आएगा वन हंड्रेड फाइव, डी मैंने क्या है डिफरेंस सेवन, फिर नीचे डी है तो फिर नीचे सेवन, ठीक है। अब आगे देख लीजिए क्या है, नाइन हंड्रेड नाइन्टी फोर में से वन हंड्रेड फाइव कम कर दीजिए तो नाइन हंड्रेड में से वन हंड्रेड तो एट हंड्रेड और फाइव कम कर दीजिए इसमें तो एट हंड्रेड क्या होगा एटी नाइन और प्लस क्या है सेवन और बाई सेवन, सेवन से जोड़ दीजिए नौ सात सोलह के छः हो गया नौ एट और नीचे क्या हो गया सात हो गया, सात से काट दिए सात एकम सात हो जाएगा, सात दूनी के चौदह हो जाएगा, सत्याठी छप्पन हो गया। एक सौ अट्ठा, एक सौ अट्ठाईस वो नंबर ऐसा है जो 105 से लेके 994 के बीच में सेवन से डिवाइड होने वाले नंबर कितना है, एक सौ अट्ठाईस, वन हंड्रेड ट्वेंटी एट है। देखिए कितना आसान, आसान था आंसर। तो जब भी पूछेगा कि कितने नंबर हैं तो इसको इसी प्रोसेस से बनाया जाता है। कोई भी रहेगा कि फाइव से डिवाइड होने वाला के को संख्या है, फोर से डिवाइड वाला, सिक्स से, नाइन से, सेवन से, कुछ भी कहे या इसके टेबल में आने वाला, तो यह इसका निकालने का यही एक तरीका है नंबर। ठीक है, तो यह अभी आपका थर्टीन भी कंप्लीट हो गया। अब थर्टीन के बाद आइए फोर्टीन क्वेश्चन कैसे बनेगा उसको देख लीजिए। फोर्टीन क्वेश्चन कहता है कि दस और दो सौ पचास के बीच में चार के कितने गुणज हैं, चार के टेबल में आने वाले कौन कौन नंबर हैं। देखिए उसी तरह का सवाल यहाँ भी हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है कि दस और टू हंड्रेड फिफ्टी के बीच में कितना नंबर हैं जो चार के टेबल में आता हो, चार से डिवाइड हो जाता हो, के को नंबर है यह आपको बताना है। जो चार के टेबल में आता हो या चार से डिवाइड हो जाता हो या चार के टेबल में आता हो, पहाड़ा में आता हो। तो देखिए टेन से आगे टेन आता है फोर के टेबल में तो नहीं है, पहले ए पी इसका बनाते हैं। फोर के टेबल में टेन नहीं आता है, फोर के टेबल में टेन के बाद इलेवन नहीं आता है, फोर के टेबल में ट्वेल्व आता है तो ट्वेल्व हो गया। फिर उसके बाद कौन आएगा, सिक्सटीन आएगा, क्योंकि फोर इसमें बढ़ा दिए, ट्वेल्व में फोर कर दिया सिक्सटीन, और कर देंगे तो ट्वेंटी, और इसी तरह से आगे जाएगा। और इधर वाला लास्ट टर्म के लिए क्या बताए थे कि डिवाइड करके खोज लीजिएगा। तो चलिए डिवाइड करके यहीं खोज देते हैं। फोर से डिवाइड हमको चाहिए टू हंड्रेड फिफ्टी में, कितना से होगा, चार से, चार छक चौबीस, एक बच गया जीरो, चार दूनी के आठ, दो बच गया। तो हम क्या बोले थे कि टू हंड्रेड फिफ्टी जो आया उसमें से शेषफल कितना बचा, दो, दो कम कर दीजिए तो टू हंड्रेड फोर्टी एट आया। तो यही two four two hundred forty eight आपका लास्ट टर्म है। ठीक है, इस फोर से डिवाइड होना टू हंड्रेड फिफ्टी के अंदर में टू हंड्रेड फोर्टी एट है जो फोर के टेबल में आता है। तो आप इसमें ए इक्वल टू क्या दिखा रहा है, ट्वेल्व दिखा रहा है। डी इक्वल टू क्या दिखा रहा है, तो फोर के टेबल में आना है इसलिए डायरेक्ट आप फोर लिख सकते हैं ना, तो सिक्सटीन में से ट्वेल्व करिएगा तब वो फोर आएगा। और ए एन लास्ट टर्म कितना है, टू हंड्रेड फोर्टी एट है, ये भी हो गया। तो इस तरह से आपका इसमें आपका हो गया। अब आगे हम लोग देखते हैं क्या पूछना चाह रहा है कि के को नंबर है, मतलब इसमें भी आपको एन पूछ रहा है, एन कितना होगा। तो एन के लिए पढ़ चुके हैं formula A N minus A plus D by D, यही फार्मूला है। वैल्यू बैठा दीजिए, वैल्यू बैठा दीजिए, क्या आता है, आता है वैल्यू में एन में क्या होगा, 248 आ गया, माइनस ए में कितना है तो ए में देख लीजिए 12 है, प्लस डी में कितना है तो 4 है डी, तो 4, नीचे भी डी लिखना है तो नीचे भी 4 लिखा जाएगा। 248 में से 12 कम कर दीजिए तो 8 में से 2 कम कर दीजिएगा 6 आएगा, 4 में से 1 करिएगा 3, 2 के 2, और प्लस क्या लिखल है इधर 4 लिखा हुआ है, बाई क्या है 4 है, 4 इसमें ऐड कर दीजिए तो 240 आ गया, और नीचे कितना है 4 है, 4 से काट दीजिए 120 बार में आएगा। तो सोचिए 10 और 250 के बीच में 4 से डिविजिबल नंबर, 4 से डिवाइड होने वाला या 4 के टेबल में आने वाला के नंबर है 120 है। यही आपका इसका आंसर हो गया 120। देखिए कितना आसान था। तो जब भी ये निकालना हो तो इस फार्मूला से निकालिए, बहुत ही इजी वे से बन जाता है, बहुत ही इजी वे। ये सब देख लीजिए, और नहीं तो एक बार हम पहले भी इसका दूसरा जो बनता है वो भी आपको बता दिए हैं। चलिए अब 15 क्वेश्चन देखते हैं। 15 क्वेश्चन क्या कहता है, 15 देख लीजिए, 15 क्वेश्चन क्या बोलना चाहता है आपसे। तो 15 क्वेश्चन कहता है, बुक देख लीजिए, एन के किस मान के लिए दोनों समांतर श्रेणियों, ठीक है, दोनों तरह दो तरह के एपी है, एगो एपी देखिए 63, 65, 67 ऐसे बढ़ रहा है, और एगो 3, 10, 17 ऐसे बढ़ रहा है। इसका डिफरेंस थोड़ा सा लंबा है, इसका डिफरेंस थोड़ा कम है कि एनवें पद बराबर होंगे। कह रहा है कौन ऐसा एपी है जिसका कुछ दूर जाने पर दोनों का वैल्यू जो है सेम दिखाएगा, केवल पोजीशन पर ही ऐसा होगा। समझ रहे हैं, नहीं समझ रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, फिर हम आपको फिर समझा रहे हैं। देखिए क्वेश्चन 15 है, दो तरह का एपी है, एगो एपी है इधर देखिए, एगो एपी लिख दे रहे हैं, एगो एपी में आपको दिया हुआ है 63, 65, 67 और इसी तरह से गया है, ठीक है। एगो और एपी है, उस एपी का क्या वैल्यू कहता है 3 है, 10 है, 17 है और इसी तरह से आगे गया है। तो बोल रहा है कि दोनों में इसी तरह से देखिए, इसमें कितना का डिफरेंस है, 2 2 का डिफरेंस है, इसमें कितना का भी डिफरेंस है, 7 7 का डिफरेंस है। तो इस तरह से आगे बढ़ते जाएगा, ये धीरे धीरे बढ़ रहा है, ये तेज़ी से थोड़ा बढ़ रहा है। तो बढ़ने के बाद देखिएगा कि इसका भी एक कोई ऐसा नंबर है जहाँ पर यहाँ पर भी वही नंबर दिखाएगा और इसमें भी आगे जाने के बाद वही नंबर दिखाएगा। तो वह सेम नंबर दोनों दिखाएगा, वो कितना पोजीशन पर होगा, कितना नंबर पर होगा, 15 पर होगा कि 20 पर होगा कि 18 पर होगा कि 30 पर होगा, 30 पर होगा, कितना पर होगा, यह हमको बताइए। मतलब एन पूछ रहा है, ठीक है। तो आइए हम लोग इसको चेक करते हैं। सबसे पहला बात तो है कि इसका ए क्या होगा, ए तो साफ दिखा रहा है कि सिक्सटी थ्री है, और डी क्या होगा, तो डी तो जान रहे हैं कि इसको में से इसको लेस करने के बाद निकलता है, डी नीचे दिखा दे रहे हैं, सिक्सटी फाइव में से सिक्सटी थ्री कम कर देंगे तो टू आएगा डी। इसका क्या होगा, ए क्या निकल रहा है, साफ दिखा रहा है कि थ्री है, और डी क्या करना होगा, तो टेन में से थ्री, टेन में से थ्री कर देंगे, सेवन हो गया। ठीक है, जब सेवन आ गया तो अब कह रहा है कि इसका भी एनवा पद और इसका भी एनवा पद, दोनों का पद का वैल्यू जो है इक्वल होगा, लेकिन इसका एपी अलग है, इसका एपी अलग है, इसलिए इसमें थोड़ा सा डैश दे दे रहे हैं। ठीक है, इसका फर्स्ट टर्म और इसका फर्स्ट टर्म डिफरेंस है, इसका कॉमन डिफरेंस, इसका कॉमन डिफरेंस दोनों है, इसलिए दोनों के तरफ जो है लास्ट टर्म जो इसका टर्म आएगा वह इक्वल है, ना कि शुरुआती कोई नंबर इक्वल है। ठीक है, इधर का नंबर कोई इक्वल नहीं है। इसी में आगे जाते जाते मान के चलिए कि कुछ दूर गए ही मिला, इसमें भी उतना ही नंबर पर जा रहे हैं, तो में देख रहे हैं कि सेम नंबर है, तो वह सेम नंबर कितना पोजीशन पर है यही बताना है। तो चलिए हम लोग देखते हैं, फार्मूला लिखते हैं। ए एन का क्या फार्मूला होता है, A plus N minus one D हो गया। इसका भी क्या फार्मूला होगा, A plus N minus one D, लेकिन इसका ए और इसका ये डिफरेंस है इसलिए डैश देंगे, इसका भी कॉमन डिफरेंस डिफरेंस है इसलिए डैश देंगे। अब ए का वैल्यू क्या है इसका, ए का वैल्यू देख लीजिए सिक्सटी थ्री है, ए का वैल्यू क्या है सिक्सटी थ्री है, डी का वैल्यू क्या है टू है, तो भला ए के जगह पर sixty three N minus one और डी के जगह पर क्या लिख दें, टू लिख जाएगा। डी के जगह पर क्या लिखाएगा, टू देख लीजिए है डी के जगह पर। अब इधर आइए, ए के जगह पर क्या लिखाएगा, इसमें ए के जगह पर थ्री लिखाएगा और डी के जगह पर सेवन लिखाएगा। तो ए डैश है, ए डैश है, इसमें इसमें डैश डैश कर दीजिए डिफरेंस के लिए। ठीक है, ए नहीं रहेगा क्योंकि इधर ए है तो इधर ए डैश, इधर डी है तो इधर डी डैश। तो आइए क्या करना चाहिए, ए डैश के जगह पर थ्री हो गया, ये एन माइनस वन तो रह गया, लेकिन डी डैश के जगह पर क्या लिखाएगा, सेवन लिखाएगा। आगे बढ़ते हैं, सिक्सटी थ्री तो हो गया, टू को एन से करेंगे टू एन और टू को वन से करेंगे तो माइनस टू, थ्री के तो थ्री हो गया। और आगे देखते हैं हम लोग, ये थ्री के तो थ्री लिख दिए और सेवन से मल्टीप्लाई करें, सेवन को एन से करेंगे सेवन एन और सेवन को वन से करेंगे सेवन हो जाएगा। अब देखिए सिक्सटी थ्री में टू लेस कर दीजिए तो सिक्सटी वन हो जाएगा, और क्या बचा है टू एन, थ्री में सेवन लेस कर दीजिए तो माइनस फोर बचा, थ्री में से सेवन लेस कर देंगे तो माइनस फोर और प्लस सेवन एन रह गया। अब क्या करिए, नंबर नंबर को एक साइड कर दीजिए, तो सिक्सटी वन तो इधर है और माइनस फोर इधर से इधर ले आनी है, तो माइनस फोर से इधर आके प्लस फोर हो जाएगा। इधर सेवन एन तो है ही है, सेवन एन, ठीक है। अब देखिए है ना, आई इसको प्लस टू एन है, इसको इस साइड ले जाइए, तो ये प्लस टू एन है आके माइनस टू एन हो जाएगा। अब क्या करते हैं, अब सिक्सटी वन में फोर कर दिए सिक्सटी फाइव हो जाएगा, और सेवन में टू लेस कर दीजिए तो फाइव एन हो जाएगा। इसलिए जब एन इजकल टू करिएगा तो एन के साथ फाइव है, नीचे हो जाएगा सिक्सटी फाइव ऊपर हो जाएगा। कितना बार में कट जाएगा यह, थर्टीन बार में कटेगा। तो वह थर्टीन टर्म है, थर्टीन पोजीशन पर वह नंबर है जो दोनों में सेम मिलेगा। इसका भी थर्टीन पहला का भी इस, इसका भी निकालिएगा थर्टीन टर्म है तो सेम नंबर मिलेगा। इसका भी तेरहवां पद निकालिएगा थर्टीन टर्म तो इसमें भी सेम मिलेगा। तो वही नंबर है, तो केवा नंबर पर वैसा था थर्टीन पर, देखिए कितना आसान है, ये भी आंसर हो गया आपका। अब आइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हो गया, अब सिक्सटीन आइए, चलिए देख लेते हैं हम लोग। थोड़ा सा यहाँ पर लगता है क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन था उस फोर्टीन में यहाँ काट काटने तो ठीक काटा गया था, लेकिन चार छः चौबीस सिक्स बार में सिक्सटी बार में आता है, इसलिए सिक्सटी इसका आंसर होगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी नहीं होगा। ठीक है, कितना आंसर होगा सिक्सटी। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा आप सुधार लीजिएगा। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन नंबर आइए सिक्सटीन के पर, क्या सिक्सटीन कहता है, सिक्सटीन क्वेश्चन कहता है कि वह एपी ज्ञात कीजिए, एपी लिखना है, ठीक है, जिसका तीसरा पद सोलह है और सातवां जो पद है वो पाँचवें पद से बारह अधिक है। ठीक है, यह इक्वेशन निकलेगा और इसी इक्वेशन से आपको सॉल्व करना है। तो आइए पहले एपी बनाने के लिए ए और डी चाहिए, ए और डी इसी से निकलेगा, पहले ए और डी निकल जाएगा तब फिर एपी आपका बनेगा। तो कह रहा है कि तीसरा पद सोलह है और फिर कह रहा है कि सातवां पद पाँचवें पद से बारह अधिक है। ठीक है, तो तीसरा पद सोलह है तो तीसरा पद सोलह लिख दे रहे हैं, देखिए लिख दिए तीसरा पद सोलह है। ठीक है, किताब से ही लिखा गया है। तो तीसरा पद सोलह का मतलब क्या हुआ कि ए प्लस टू डी होगा फार्मूला। तीसरा पद के लिए क्या फार्मूला होता है, A plus two D equal to sixteen हो गया। यह हो गया पहला इक्वेशन। फिर देखिए क्या कहता है, फिर देखिए अगला पार्ट क्या पढ़ रहा है क्वेश्चन में पढ़ लीजिए। सातवां पद मतलब इसका जो सातवां पद होगा इसके पाँचवें पद से, इसके पाँचवें पद से क्या है, बारह अधिक है, तो प्लस बारह कर दीजिए। क्वेश्चन बोल रहा है ऐसा कि इसका सातवां जो पद होगा इसके पाँचवें पद से मतलब फिफ्थ टर्म से ट्वेल्व अधिक है, तो ट्वेल्व अधिक कर दिए। अब देखिए सातवां पद के लिए क्या फॉर्मूला होगा, ए प्लस सिक्स डी हो जाएगा, सेवन है तो सिक्स डी लिखाएगा, और फाइव है तो क्या लिखाएगा, ए प्लस फाइव है तो फोर डी लिखाएगा, और प्लस क्या है, ट्वेल्व लिखा हुआ है, ट्वेल्व हो गया। अब आगे देख लीजिए क्या होगा से, यह पद दोनों का सेम है इसलिए ए से ए कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। सिक्स डी आपका इधर रह गया और ये प्लस फोर डी है इस साइड में आ जाएगा तो माइनस फोर डी आ जाएगा, ये प्लस फोर डी है इक्वल के इस साइड ला रहे हैं तो क्या हो जाता है, साइन चेंज हो जाता है, माइनस हो जाएगा, और इधर आपका ट्वेल्व हो गया। सिक्स में से फोर कम कर देंगे तो टू डी बचेगा, और इधर कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। इसलिए जब डी इक्वल टू करेंगे तो ट्वेल्व ऊपर हो जाएगा और टू नीचे हो जाएगा, टू से करेंगे सिक्स बार में होगा, डी का वैल्यू निकल गया। अब क्या करेंगे, समीकरण फर्स्ट से, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट है तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट क्या है, A plus two D equal to sixteen, A plus two D equal to sixteen, तो लिख देंगे A plus two D equal to sixteen. अब ए का वैल्यू कितना है, तो ए का वैल्यू पता करना है, टू के टू हो गया और डी का वैल्यू देखिए अभी निकाले हैं सिक्स, डी का वैल्यू कितना निकाले हैं सिक्स, तो यहाँ लिख दिए डी की जगह सिक्स, ए का ए लिख दिए, प्लस का प्लस लिख दिए, टू के टू लिख दिए और डी का वैल्यू ऊपर था सिक्स लिख दिए, इजकल टू सिक्सटीन हो गया। अब आइए ए के तो ए हो गया, सिक्स टू जा ट्वेल्व हो गया और इधर सिक्सटीन हो गया। जब ए इजकल टू करेंगे तो क्या होगा सिक्सटीन, और ये प्लस ट्वेल्व है इधर आके माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा, ठीक है। कितना हुआ फोर हो गया, तो यह फोर आपका इसका हो गया, ए और डी निकल गया। जब ए और डी निकल गया तब उसके आगे देखिए क्या होगा, हमको क्या निकालना है, ए पी निकालना है। ए पी के लिए क्या फार्मूला होता है, A A plus D, A plus two D, और इसी तरह से जाता है A plus three D, A plus four D, A plus five D, इसी तरह से जाएगा। तो ए पी, ए में कितना है, तो ए में देख लीजिए फोर है, ए में कितना है फोर है, तो फोर हो गया। फिर ए में कितना है फोर है, प्लस डी में कितना है, तो डी में देख लीजिए ऊपर हम लोग सिक्स निकाले थे, डी में कितना निकाले हैं सिक्स निकाले हैं, तो डी में हम लोग यहाँ सिक्स लिख दिए, फिर ए में फोर लिख दिए, और टू का टू हो गया, और डी का सिक्स हो गया, और इसी तरह से गया। तो फोर का फोर हो गया, फोर और सिक्स टेन हो गया, और सिक्स टू या ट्वेल्व हो गया, छः दूनी के बारह, और बारह में चार जोड़ देंगे तो बारह चार सोलह हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से सिक्सटीन आएगा, इसी तरह से भी जाएगा। तो यह आपको ए पी ए पूछ रहा था, यही बन गया आंसर। देखिए कितना आसान था ये भी। तो ए पी निकालने के लिए फिक्स होता है कि ए पी जब भी निकालना हो तो ए चाहिए और डी चाहिए, और ए डी रहेगा तो आप ए पी बना लीजिएगा आराम से, ठीक है। तो आपका देखिए यहाँ भी ए पी निकल गया इस क्वेश्चन का। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है कंप्लीट कर लिए। अब आइए क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन पर। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन कहता क्या है इसे देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन कहता है कि एपी दिया हुआ है three eight thirteen dash dash, और देखिए लास्ट टर्म भी दिया हुआ है टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री में अंतिम पद से बीसवां पद ज्ञात कीजिए। देखिए कह रहा है कि अंतिम पद से, शुरू से बीसवां नंबर पर मत बताइए, बीस इधर से इधर बीसवां नंबर पर बताइए कौन आएगा। चलिए देखते हैं, पहले तो एपी जो कह रहा है उसको लिख दे रहे हैं, उसके बाद तो आपके पास एपी दिया हुआ है क्वेश्चन में three eight thirteen dash dash two hundred fifty three, और कह रहा है कि इसका अंतिम से, कहाँ से, अंतिम से बीसवां पद बताइए कौन होगा बीस नंबर पर, ठीक है। तो अंतिम से बीसवां मतलब इधर से इधर हमको बीस नंबर पर बताइए कि कौन होगा। तो एपी अब हम बदल देंगे, क्योंकि अब इधर से एपी नहीं पूछ रहा है कि अब इधर से हमको इधर आना है, इसलिए एपी भी हम चेंज कर देंगे। तो two fifty three dash dash thirteen फिर एट फिर थ्री, देखिए एपी बदल दिए। मेरा जो फर्स्ट टर्म था अब इसमें लास्ट टर्म हो गया, और जो मेरा लास्ट टर्म था इसमें फर्स्ट टर्म बन गया। तो यहाँ पर इस तरह से होगा। तो इसमें कह रहा है कि ए इक्वल टू अब कौन काम करेगा, तो टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री काम करेगा। और ए एन में कौन काम करेगा, तो ए एन में देख रहे हैं कि थ्री काम करेगा। और डी कैसे निकलेगा, तो डी जानते हैं कि कोई भी टर्म से पीछे टर्म को लेस कर देने से डी निकल जाता है। तो थ्री में से एट कम कर दीजिए, माइनस फाइव इसका डी निकल गया। और जब डी निकल गया तो कह रहा है बीसवां पद कर रहा है कि ए ट्वेंटी कितना होगा, तो ए ट्वेंटी के लिए क्या फॉर्मूला होगा, A plus nineteen D, A plus nineteen D. तो ए का तो ए हो गया, ये देखिए ए प्लस थ्री इसका यूज नहीं है, इसका यूज नहीं यहाँ होने जा रहा है। तो ए के जगह पर क्या लिखाएगा, ए के जगह पर टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री, प्लस नाइनटीन के नाइनटीन और डी का वैल्यू क्या होगा, minus five. Two hundred fifty three तो लिखा गया और प्लस और माइनस क्या होगा, माइनस उन्नीस पचपन नाइन्टी फाइव हो जाएगा। और टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री में से नाइन्टी फाइव लेस कर दीजिए, क्या आएगा, तो वन हंड्रेड फिफ्टी एट आएगा। यही सवाल का आंसर हो गया। तो बीसवां नंबर इसका क्या होगा, जब उलट करके चलेंगे, उल्टा दिशा में चलेंगे, इसका अंतिम से शुरू तरफ जाएंगे तो उसका ट्वेंटी नंबर पर आएगा वन हंड्रेड फिफ्टी एट। यही आंसर है। देखिए भी कितना आसान था। तो यह भी हो गया आपको। अब एटीन क्वेश्चन आइए, एटीन क्वेश्चन क्या कहता है देख लीजिए, देख लीजिए क्या बोलना चाह रहा है। किसी एपी के चौथे और आठवें पदों का योग, फोर नंबर पर जो नंबर है से और आठ नंबर पर जो पद है से, वो दोनों पद को या नंबर को जोड़ देते हैं तो ट्वेंटी फोर फोर आता है। फिर उसी में कहता है कि सिक्स नंबर पर जो है नंबर से और दस नंबर पर जो पद है से, दोनों पदों को जोड़ देते हैं तो फोर्टी फोर आता है। तो इस एपी का तीन गो प्रथम तीन पद लिखिए। चलिए क्वेश्चन में देख ले रहे हैं क्या कह रहा है से, तो चलिए हम लोग देखते हैं। कह रहा है क्वेश्चन में कि इसका जो चार नंबर पर है पद से और आठ नंबर पर जो पद है से, यह दोनों पद को जोड़ेंगे तो ट्वेंटी फोर आएगा। यह क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है। यह क्वेश्चन में देखिए लिखा हुआ है। तो फोर ए फोर के लिए क्या फार्मूला होगा, ए प्लस थ्री डी हो जाएगा। और ए एट के लिए क्या होगा, ए प्लस सेवन डी हो जाएगा। और इधर कितना है, ट्वेंटी फोर है। ए और ए मिलकर के टू ए हो गया, और थ्री डी और सेवन डी मिलकर के क्या होगा, टेन डी हो गया। और इधर कितना है, ट्वेंटी फोर। क्या करें यहाँ पर टू से डिवाइड कर देते हैं, छोटा हो जाएगा। टू से करेंगे तो एक बार में, टू से करेंगे टेन को तो टू फाइव जार में, फाइव बार में, और टू से करेंगे तो ट्वेल्व बार में। यह फर्स्ट इक्वेशन हो गया और इसको दो से भाग दे दिए हैं, मतलब डिविजिबल बाय टू कहिए। अब देखिए सेकेंड बात, अब आइए फिर आगे क्वेश्चन में देखिए लिखा हुआ है कि सिक्स नंबर पर और टेन नंबर, इसका जो सिक्स नंबर पर जो नंबर है से और इसका टेन नंबर पर जो नंबर है से, किताब में देखिए बुक में दोनों को जोड़ने के बाद फोर्टी फोर आ जाएगा, ठीक है। आगे देखिए सिक्स नंबर पर कौन होगा, A plus five D, ten number पर कौन होगा, ए प्लस नाइन डी, और इधर कितना है फोर्टी फोर। ए और ए मिल करके टू ए हो जाएगा, और फाइव और नाइन मिल करके फोर्टीन डी हो जाएगा। और इधर कितना है, फोर्टी फोर है। ये क्या कर रहे हैं, टू से इसको भी डिवाइड कर देते हैं। टू से करेंगे टू वन जा टू, वन ए बचेगा। टू से करेंगे सेवन बार में जाएगा, और इसको टू से करेंगे ट्वेंटी टू बार में जाएगा। यह सेकेंड इक्वेशन हो गया, और इसको भी दो से भाग दे दिए हैं। अब इसी के नीचे फर्स्ट इक्वेशन उतार दीजिए। फर्स्ट इक्वेशन क्या है देख लीजिए, A plus five D equal to twelve, तो A plus five D equal to twelve, यह मेरा फर्स्ट इक्वेशन था। अब साइन बदल दीजिए, ये आपका कट गया। सेवन में से फाइव कम कर दीजिए, टू डी हो गया। और इसको से कम कर दीजिए, टेन बचेगा। टू में से टू करेंगे जीरो, टू में से वन करेंगे वन। इसलिए जब डी इक्वल टू करेंगे तो डी के साथ टेन ऊपर होगा, टू नीचे होगा। कितना बार में होगा, फाइव बार में कट जाएगा। तो डी का वैल्यू कितना निकल गया, फाइव निकल गया। अब उसके बाद क्या लिखाते हैं, समीकरण फर्स्ट में डी का मान रखने पर। अब ऐसा सवाल आप पढ़ चुके हैं, पहले ऊपर बहुत सा पढ़े हुए हैं, तो यहाँ पर रिपीट हो रहा है उसी तरह का प्रोसेस है। तो आइए इसे माने putting the value of D in equation first English में लिखा जाएगा। अब देखिए फर्स्ट क्या है, A plus five D equal to two, यही है फर्स्ट, देख लीजिए A plus five D equal to two, first से कर रहे हैं। तो ए का तो ए रह गया, फाइव का फाइव हो गया, और डी का वैल्यू कितना निकला है, डी का वैल्यू देख लीजिए फाइव निकला है, तो फाइव लिख दीजिए, यानी ट्वेल्व हो गया। तो ए प्लस फाइव को फाइव से कर देंगे तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, इधर ट्वेल्व हो गया। जब ए इक्वल टू कर देंगे तो ट्वेल्व हो गया, ये प्लस है तो यहाँ आके माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा, तो माइनस थर्टीन बचेगा। कितना बचेगा, माइनस थर्टीन बचेगा। जब इतना निकल गया तो अब इसका ए पी निकालिए। तो ए पी के लिए अभी तुरंत ऊपर क्वेश्चन में हम लोग देख चुके थे सिक्सटीन क्वेश्चन में ए पी के लिए क्या पढ़े थे कि A, A plus D, A plus two D, और इसमें कह रहा है कि तीन पद चाहिए। देखिए क्वेश्चन में लिखा हुआ है, ज़्यादा नहीं चाहिए। ए पी का कौन चाहिए, प्रथम तीन पद। तो ए पी ना लिख करके आप लिख सकते हैं आगे ए पी लिखिए या प्रथम तीन पद भी लिख सकते हैं। ए के जगह पर क्या बैठेगा, माइनस थर्टीन, फिर ए के जगह पर क्या बैठेगा, माइनस थर्टीन, डी के जगह पर क्या बैठेगा, तो डी के जगह पर देखिए फाइव निकला हुआ है, फाइव, ए के जगह पर माइनस थर्टीन, टू और डी के जगह पर फाइव, तो माइनस तो थर्टीन हो गया। हम फाइव में से थर्टीन लेस कर दीजिए, फाइव में से थर्टीन लेस कर दीजिए, कितना आएगा, माइनस एट आएगा। ठीक है, और फाइव टू जा टेन हो गया, फाइव टू जा टेन और टेन में से थर्टीन लेस कर दीजिए तो माइनस थ्री होगा। यही सवाल का आंसर हो गया। देखिए कितना आसान था। ठीक है, तो एटीन भी क्वेश्चन आपका फाइनल हो गया। अब नाइनटीन क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, नाइनटीन में है क्या उसको देख लीजिए। तो नाइनटीन में कहता है कि सुब्बा राव ने उन्नीस सौ पंचानवे में पाँच हज़ार रुपया का मासिक वेतन पर कार्य प्रारंभ किया और प्रत्येक वर्ष दो सौ रुपया की वेतन वृद्धि प्राप्त हुई। किस वर्ष में उसका वेतन सात हज़ार रुपया हो जाएगा? ठीक है, अंतिम वेतन पूछना चाह रहा है कि वो सात हज़ार होगा तो कौन साल होगा, मतलब कौन किस वर्ष, मतलब नंबर पूछ रहा है। क्या पूछना चाह रहा है, नंबर पूछना चाह रहा है। सवाल समझ में आ गया क्या? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, कह रहा है कि सुब्बा राव हैं, उनको उन्नीस सौ पंचानवे में वेतन पाँच हज़ार रुपया है। ठीक है, तो और उसका हर साल वेतन जो है दो दो सौ रुपया बढ़ते जाता है। दो सौ रुपया उसका वेतन वृद्धि है, दो सौ रुपया क्या उसका वेतन वृद्धि है, और उसका लास्ट में सात हज़ार रुपया हो जाता है। तो किस वर्ष होगा यह सात हज़ार रुपया? सात हज़ार रुपया जो यह रुपया होगा वह किस वर्ष होगा, मतलब एन पूछ रहा है कि कौन साल उसका वेतन जो है आपका हो जाएगा। ठीक है, कितना साल के बाद सात हज़ार रुपया। तो चलिए, तो यहाँ हम लोग क्या देखते हैं कि यह ए है, शुरू का वेतन है, इसलिए यह फाइव थाउजेंड ए है। हर साल जो वेतन उसका बढ़ रहा है वो आपका डी है, और लास्ट में उसका जो वेतन हो गया है सात हज़ार वह एन है। ठीक है, और तो बचा का इसमें आपसे पूछना चाह रहा है एन कितना है। एन के लिए बता चुके हैं N minus A plus D by D. सबसे ज़्यादा हम लोग यही चीज़ निकाले हैं इस चैप्टर में, एन। एन का वैल्यू कितना है देख लीजिए, सात हज़ार है, माइनस और किसका वेतन कितना है, ए का वैल्यू पाँच हज़ार है, और हर साल कितना बढ़ रहा है डी दो सौ रुपया है, और नीचे भी डी है, मतलब फिर दो सौ रुपया नीचे भी लिखाएगा।
सात हज़ार में से पाँच हज़ार कम कर दीजिए, दो हज़ार बचेगा। और प्लस क्या है, दो सौ रुपया और है, और नीचे कितना है, दो सौ है, टू हंड्रेड। टू थाउजेंड में टू हंड्रेड जोड़ दिए, टू थाउजेंड टू हंड्रेड हो गया। और नीचे कितना है, टू हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कट गया, टू से ही कट जाएगा एलेवन बाद में, मतलब एलेवन ईयर के बाद उसका वेतन सात हज़ार रुपया हो जाएगा। कितना साल के बाद उसका वेतन सात हज़ार होगा? ग्यारह साल के बाद, माने ग्यारहवां साल उसका जो वेतन है वह सात हज़ार रुपया हो जाएगा। चलिए अब हम लोग बीसवां सवाल है, लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का। चलिए इस लास्ट क्वेश्चन को भी हम लोग समझ लेते हैं क्या कहना चाहता है। रामकली ने किसी वर्ष के प्रथम सप्ताह में पचास रुपया की बचत की, पचास रुपया शुरू से पैसा रखी है, और वो अपनी साप्ताहिक बचत और हर सप्ताह फिर अब सत्रह रुपया पचास पैसा बढ़ाती जाती है, तो कितने सप्ताह में उसका वेतन दो सौ सात रुपया पचास पैसा हो जाएगा? मतलब इसमें एन पूछ रहा है, तो एन अभी तुरंत हम लोग बनाए हैं नाइनटीन क्वेश्चन में। चलिए इसमें भी हम लोग बना ले रहे हैं इसी तरह से, लेकिन है इसमें क्या क्या, तो कह रहा है कि सात पचास रुपया से शुरू किया है तो पचास हज़ार रुपया, पचास रुपया इसका ये हो गया। फिर कितना हर सप्ताह बढ़ा बचाती है, तो सत्रह रुपया पचास पैसा, तो चलिए सत्रह रुपया पचास पैसा इसका डी हो गया। और लास्ट में कितना पैसा इसका हो जा रहा है लास्ट में, दो सौ सात रुपया पचास पैसा, दो सौ सात रुपया पचास पैसा, यह इसका लास्ट है, ये लास्ट हो गया। तो अब देखिए एन निकालने के लिए अभी फॉर्मूला बताए थे, N minus A plus D by D, यही फार्मूला है। एन में कितना होगा, दो सौ सात दशमलव पचास माइनस ए का वैल्यू कितना होगा, पचास रुपया, और इसमें जोड़ना कितना है, सत्रह दशमलव पचास, ठीक है, सत्रह दशमलव पचास डी है, डी का वैल्यू हो गया। तो यहाँ भी डी है तो नीचे भी डी है, तो एक में लिखा जाएगा सत्रह दशमलव पचास, पचास लिखिए या फाइव लिखिए कोई दिक्कत नहीं है। अब आइए इसमें से पहले पचास रुपया कम कर दीजिए, दो सौ में से यदि पचास रुपया कम कर दे एक सौ पचास, लेकिन सात रुपया बेसी है तो one fifty seven point five zero हो जाएगा। और इसमें जोड़ देना है सेवेंटीन पॉइंट फाइव जीरो, और नीचे कितना है सेवेंटीन पॉइंट फाइव जीरो। अब जोड़ दीजिए पचास पैसा पचास पैसा मिल करके एक रुपया हो जाएगा, मतलब इधर जीरो जीरो रह गया, और सात और सात चौदह और एक पंद्रह हो जाएगा, ठीक है, छः एक सात और एक आठ हो जाएगा, पाँच एक छः, सॉरी पाँच एक छः और एक सात होगा, और इधर वन के वन होगा, और इधर क्या होगा वो सेवेंटीन पॉइंट फाइव जीरो। अब क्या करते हैं, वन सेवन फाइव ऊपर है, नीचे वन सेवन फाइव जीरो है, तो यहाँ पॉइंट के बाद दो डिजिट है इसलिए ऊपर सौ लिख भेज दे रहे हैं। पॉइंट के बाद दो नंबर है, यहाँ देखिए टू डिजिट है, दो गो, तो एक के लिए दस, दो के लिए सौ, तो ऊपर सौ भेज दिए। एक जीरो से एक जीरो कट गया, एक सौ पचहत्तर से एक सौ पचहत्तर कट गया, तो आपको दस मिला। मतलब दसवां सप्ताह में उसका वेतन, उसका पैसा दो सौ सात रुपया पचास पैसा हो जाएगा। तो दसवां सप्ताह के बाद उसका ऐसे होगा, दसवें सप्ताह में, दसवें सप्ताह में ऐसे होगा, तो हो गया आंसर। तो इस तरह से यह चैप्टर आपका कंप्लीट हुआ, ठीक है। तो हम लोग फिर अब अगला वीडियो 5.3 जो वीडियो है उस चैप्टर एक्सरसाइज में हम लोग फिर भेंट करेंगे, ठीक है। इस चैप्टर को बहुत अच्छा से आप प्रैक्टिस कर लीजिए, है ना, दो तीन बार देख करके इसको अच्छा से रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो हम लोग फिर आएंगे 5.3 में, यह चैप्टर में एक नया फार्मूला से भेंट होगा आपको। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।